Hello dear students, myself Bharat Dadhich, team zoology. आज हम जो आपके पेपर हुआ था उसके बारे में अपन चर्चा करेंगे, मिड सेशन टेस्ट सीरीज वाला फोर्थ नंबर पे। अब आप देखते हैं इसमें कि पूरा पेपर एनसीईआरटी बेस्ड था, कुछ आपके सिली मिस्टेक हुई है तो उनको अपन कवर करते हैं और थोड़ा सा ध्यान देंगे, कुछ ट्रिक्स बताऊंगा मैं, उससे भी आप थोड़ा सा याद रखना। और मुझे काफ़ी उम्मीद है बहुत अच्छा पेपर गया होगा। और अब अपन चर्चा करते हैं, फर्स्ट नंबर देखते हैं, देखो क्या है यहाँ 101 पे, which is correct route through the which impulse travel to the heart. अब इसमें मालूम चला कि ऐसा कौन सा जो हार्ट के इंपल्स है वो किस रूप से चलते हैं। देखो अपने को पहले से हार्ट का डायग्राम मालूम है, यहाँ एट्रियल पार्ट पे ये पार्ट हुआ, फिर यहाँ पर ये है, फिर यहाँ से बंडल वाले पार्ट है और फिर यहाँ से फाइबर्स निकले हुए होते हैं। तो यहाँ ये कौन सा हो गया, एस ए नोड। फिर यहाँ पर कौन सा आ गया, यहाँ आप देखते हैं एवी नोड। फिर यहाँ से कौन सा आ गया, इस बंडल या बंडल ऑफ हिज के नाम से, और ये लास्ट में पुरकिंजे फाइबर्स के रूप में जानते हैं। ये अपने को मालूम चल गया, ये एक कंडक्टिविटी होती है। अब अपन देखते हैं इसमें कौन सा सही हुआ है। आपने ये मालूम कर लिया कि वास्तव में सिस्टमेटिक मैनर से अपने को ये मालूम होना चाहिए। तो यहां देखो पहला है ऐसे नोट, बिल्कुल सही है, लेकिन यहां इस बंडल के कारण ये गलत हो गया। फिर दूसरा यहां पर आप देखते हैं एवी नोट, फिर ये गलत हो गया, फिर एवी नोट, ये फिर गलत हो गया। अब देखते हैं बचा ही अपने पास एक ही है, SA node, AV node, bundle of His and Purkinje fibre. इसका मतलब इसमें फोर्थ आंसर चला जाता है। और ये आप समझ ही गए कि इसमें अपन एक शॉर्ट ट्रिक्स में जैसे मान लो अपन कहें सेव हिज जैसे पर्क, ये एक पॉइंट है कि उसके लिए भी पर्क बचा के रखना। अब इसमें ये ठीक है क्या कि जैसे एस ए, इसका मतलब एस ए नोड पहले सेव, फिर उसके बाद में एवी, इसका मतलब यहां पर हो गया एवी बंडल, हिज में क्या आ गया हिज ऑफ बंडल, और फिर बाद में क्या आ गया पर्क, तो उसके लिए भी बचा के रखना, तो सेव हिज पर्क, ये इसका ट्रिक है। इससे अपने को याद भी रहेगा, अगर किसी का गलती से गलत हुआ है तो ये ट्रिक आप याद रखना, तो ये बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अपने पास आया नेक्स्ट, यहां पर आपसे पूछा गया है कि choose the correct option like X Y Z. ऐसे प्रश्न में अपने को मालूम चलना चाहिए एक्स यहां पर है, वाई यहां पर है और जेड यहां पर है। खैर वो तो अपने को देखते ही मालूम चल गया कि दिया हुआ पूरा ब्लड ग्रुप से है। इसमें आपको मालूम है जैसे कि एंटीजन के बारे में आपसे पूछा गया, अब जैसे ब्लड ग्रुप ए बी है तो उसका एंटीजन क्या होगा, तो यहां अपने को मालूम चल गया ये बी।
और फिर यहां पर आपसे पूछा जाए प्लाज्मा, यहां जस्ट एंटीबॉडी के बारे में चर्चा की गई है, तो वाई पे यहां पर क्या होगा कि वाई पे क्या हो सकता है, किस प्रकार की स्टेप आ सकती है, तो यहां एंटीबॉडी के रूप में आ रही है, तो इसका मतलब जब ए बी यहां ब्लड ग्रुप ओ है और फिर यहां पर पूछा गया एंटीबॉडी, तो इसका मतलब ए एंड बी वाली स्टेप होगी, तो इसका मतलब ये हो गया। और फिर जेड में कि डोनर ग्रुप कौन सा हो सकता है, तो आप जानते ही हैं ए बी देखो ए से ले सकता है, बी से ले सकता है, ए बी से ले सकता है, ओ से ले सकता है, इसका मतलब ऐसा ऑप्शन कौन सा हो सकता है। अब देखो एक्स में ए बी, ये पहला ही अपने को मिल रहा है, वाई में एंटी ए बी ये भी मिल रहा है, फिर जेड में ए बी से A B A B O, इसका मतलब फर्स्ट आंसर ही चला जाता है, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। ये भी मुझे लगता है किसी का गलत नहीं हुआ होगा, फिर भी थोड़ा सा अगर मान लो कोई सिली मिस्टेक हो जाती है तो थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत थी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखो आपने देखा यहां पर आपसे पूछा गया है यहां पर when ventricle systole, इसका मतलब जैसे मान लो आपको मालूम है ये पार्ट अपने पास वेंट्रिकल है और वेंट्रिकल यहां से ये सिस्टोलिक स्टेज में है, अब यहां से सिस्टोल हो रहा है, तो इस दौरान यहां ए वॉल क्लोज होते हैं, तो यहां निश्चित है जब ये सिस्टोलिक होगा तो इसका मतलब भर रहा होगा होता है ये, तो यहां पर जो सेमिन्यूलर वॉल थे जिसको अपन बोलते हैं सिंपल सा अपन जैसे मान लो यूं मान ले ये हार्ट है और यहां पर आपको मालूम है कि इधर से जैसे ब्लड निकल रहा है या इधर से निकल रहा है, अब ये रिलैक्सेशन स्टेज पे होंगे तो ये वॉल सेमिन्यूलर वॉल क्या होंगे, यहाँ से क्लोज होंगे, तो इसका मतलब ए पे आपको मालूम चल गया कि सेमिन्यूलर वॉल जो है वो यहाँ से क्लोज है। और फिर उसके बाद में पूछा कि सेकंड साउंड ऑफ हार्ट, तो आपको मालूम है कि फर्स्ट साउंड जो होती है जैसे लब इस प्रकार से, और दूसरा कौन सा होता है सेकंड लब पे, इसको बोलेंगे अपन डब, तो इसका मतलब यहां पर कौन सा हो गया सेकंड स्टेप में आपके पास यहां बी पे आ गया कौन सा डब। तो इस पहले ऑप्शन से ही मालूम चल गया कि सेमिन्यूलर वॉल और दूसरा कौन सा है यहाँ डब, तो फर्स्ट आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ rate of heart is, rate of heart beat is determined by, आपको मालूम है जैसे अपन यूं कहें पेसमेकर, अब पेसमेकर आपको पहले से ही मालूम है कौन है, इससे में अपने आया ऐसे नोड, तो इसका मतलब पेसमेकर कौन हुआ ऐसे नोड, फोर चला जाता है, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। नेक्स्ट देखो अपने पास पूछा गया कि which among of the following character during each cardiac cycle, कि जब कार्डियक साइकिल हो रहा होता है तो उस दौरान क्या होता है। आपको मालूम है the volume of blood pump out by the right and left ventricle in same, ये पहले भी मालूम चल रहा है अपने को कि यहां पर दाएं और बाएं नीले पर पंप किए रुधिर की मात्रा समान होती है। इसका मतलब एक प्रॉपर वे में यहां एक सिस्टमेटिक मैनर से अपने पास फर्स्ट ही आंसर चला जाता है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ये हो गया 105 नंबर वाला। नेक्स्ट देखते हैं। फिर उसके बाद देखो पूछ रहा है a disorder in which is the acute chest pain appear. देखो जहां एक्यूट चेस्ट पेन नाम आ रहा है, no enough oxygen reach to the heart muscles, it is NCERT की लाइन है। आप अच्छी तरह जानते हो कि सीने में दर्द हो रहा हो और पर्याप्त ऑक्सीजन की मात्रा नहीं पहुंच रही है तो इस प्रकार की कंडीशन क्या कहलाती है, तो अपने को मालूम है ये एंजाइना पेक्टोरिस है। डायरेक्ट एनसीईआरटी की लाइन है, इसमें सेकंड आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो यहां फिर आपके पास आया कि पाइसिस हार्ट is, जो मछलियां होती है उसमें हार्ट कैसा होता है। आपको मालूम है कि यहां टू चैम्बर ऑफ हार्ट वाली स्टेज होती है, ये ए हो गया, ये बी हो गया। लेकिन इसमें क्या होता है, यहां इम्प्योर ब्लड की स्टेप ही होती है। इम्प्योर ब्लड वाले हार्ट को अपन क्या बोलते हैं, वीनस हार्ट के नाम से भी हम जानते हैं। इसका मतलब यहाँ टू चेंबर भी है और वीनस हार्ट भी है, तो आंसर कौन सा चला गया, बोथ फर्स्ट एंड सेकंड। शायद समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट यहां अपने पास आया, आपने देखा वेरी मोस्ट है, आप जानते हैं यहां पर कि which statement is correct for, किसके लिए पूछा जा रहा है कि यहां से कौन कौन से स्टेटमेंट जो करेक्ट हैं किसके लिए, वो अपने आप अपने पढ़ेंगे तो इनसे मालूम चलेगा कि ECG as a great clinical significance, NCERT की लाइन है यूं की यूं। दूसरा क्या कह रहा है कि यहां electrography is the recording of chemical changes, ये यहीं पर गलत हो गया, सेकंड यहां पर गलत हो गया। फिर कह रहा है to obtain a stand ECG a patient is connected the machine with the three electric electrodes, one to each wrist, बिल्कुल आपको मालूम है, and the left of ankle. इसका मतलब ये बिल्कुल सही हुआ, यहां ये सही हुआ, ये सही हुआ, ये रॉन्ग हुआ। फिर उसके बाद में यहां आपको मालूम चला कि normal activity of heart are regulate entrance, यहां पक्का आपको मालूम है कि हृदय की सामान्य क्रियाओं की आंतरिक रूप का नियंत्रण भी ये बताती है। फिर उसके बाद में electric cardiogram is the record of electric activities of the heart. अब देखो इसी का नाम ही स्टेप, स्टेप में है, इसका मतलब आपके पास ये भी यहां से सही गया, तो इसका मतलब फर्स्ट, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ यहां आंसर जा रहा है, तो इसका मतलब आपके पास ये आंसर चला जाता है। क्या? क्योंकि आपके पास सेकंड तो बिल्कुल ये केमिकल के कारण, रसायन के कारण वैसे ही बेकार सा हो गया। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ नेक्स्ट आया आपके पास ऐसे व्यक्ति का हृदय निकास, मतलब एक कार्डिक आउटपुट के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। कार्डिक आउटपुट अब अपने को मालूम होना चाहिए कैसे निकालते हैं कि कार्डिक आउटपुट इक्वल, आप अच्छी तरह जानते हैं क्या होगा कार्डिक आउटपुट इक्वल, कि हार्ट जो अब यहां पर मालूम है आपको हार्ट रेट की स्टेप और दूसरा क्या है यहां स्ट्रोक वॉल्यूम जो दिया गया है। अब अपने को यहां दिया होगा अब अब देखते हैं हार्ट रेट जो होती है वो अपनी दी हुई है यहाँ 72, और फिर यहां से आपके पास दिया हुआ है कितना, 50। इसका मतलब यहां पर आपको मालूम चला 72 और यहां पर ये वाला स्ट्रक्चर, तो यहां आपके पास कितने आ रहे हैं, ये देखो ये हो गया इसका, तो इसका मतलब यहां आंसर आया अपने पास थर्ड। मैं समझू शायद बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, NEET में इस टाइप का प्रश्न आया भी है, आपको मालूम होगा, तो इसको अच्छी तरह आप इसी तरीके से इसी फॉर्मूले से निकालते हैं तो आपको मालूम चले गया। नेक्स्ट देखो, यहां से आपके पास पूछा गया कि यहां कॉलम ए और बी जो दिए हुए हैं, या यहाँ ए और बी स्टेप है कि ग्रेनुलोसाइट और एग्रेनुलोसाइट कौन कौन सी आइडेंटिफाई करना था। तो देखो ग्रेनुलोसाइट में आपको मालूम है न्यूट्रोफिल्स है, बेसोफिल्स है, इओसिनोफिल्स है, इसका मतलब ये है। और यहाँ पर लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स ये दोनों कौन सी होगी, एक ग्रेनुलोसाइट्स और ये कौन सी होगी, ग्रेनुलोसाइट। इसका मतलब ए बी सी ये बिल्कुल करेक्ट हुआ, और एक ग्रेनुलोसाइट में आपके पास डी और ई, इसका मतलब ये चली जाती है, मतलब कणिका में और अकणिका साइट जो के रूप में है तो कौन सी है, तो ये आपका इस प्रकार से एनसीईआरटी का है, आपको मालूम ही है। फिर उसके बाद देखो यहां से पूछा गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इरिथ्रोपोएटिक ऑर्गन्स कौन से हैं। अब देखो यहां पर हुआ क्या, इरिथ्रोपोएटिक ऑर्गन मतलब क्या हो गया, the formation of the RBC. जैसे कौन कौन से ऑर्गन हो सकते हैं, निश्चित है आप जानते हैं कूफर सेल, इसमें आपको मालूम है कफर सेल्स मतलब यकृत में प्रेजेंट है या लीवर में, इसका मतलब ये तो काम करता है। दूसरा योक सेक, तो फर्स्ट आरबीसी का फॉर्मेशन आप देखते हैं तो योक सेक में मिलता है, एनसीईआरटी की लाइन है। फिर उसके बाद में स्प्लीन, इसको ब्लड बैंक है और ये स्पेशल स्टेप भी करता है। फिर कह रहा है रेड बोन मेरो, ये भी सही है, लेकिन व्हाइट बोन मेरो ये वाला पार्ट यहाँ गलत हुआ, इसका मतलब यहाँ डी पार्ट है वो रॉन्ग है, बाकी सारे सही हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है ऑल बट एक्स कौन सा हुआ, डी, ये आपका आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, अब यहां देखो, if due to the some injury the chordae tendineae of a tricuspid valve of human heart partially non functioning, what will be the या इमीडिएटली इफेक्ट, क्या प्रभाव पड़ेगा किसी कारण से या चोट से हृदय में त्रिवलयन कपाट या कोर्डा टेंडिनी आंशिक रूप से या क्रियात्मक रूप से या तत्कालिक प्रभाव में क्या होगा। सबसे पहले अपने को देखो, हार्ट में जो वॉल्व होते हैं इनके लिए मैं आपको ट्रिक्स बता देता हूं, ये याद रखना NEET के लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसके शॉर्ट ट्रिक्स को अच्छी तरह याद रखना। जैसे मैंने कहा कट his eyes lab red, पहले ये लाइन याद हो अपने को, ये अपन लिख लेते हैं।
कि कट his आई लेबरेट, इसमें पूरे हार्ट के वॉल आ जाते हैं। देखो पहला ये जो पार्ट है वो है कोरोनरी साइनस। अब इस कोरोनरी साइनस में कौन सा वॉल हुआ, तो यहां आंसर गया, यहां थेबिसियन वॉल्व चला जाता है। दूसरा देखो जो सुपीरियर वेना केवा है तो वहां वॉल कौन सा हुआ, एविसियन वॉल्व। और जहां जैसे अपन देखें आई को अपन इंफीरियर मानते हैं तो यहां हो गया यूस्टिकियन वॉल्व। और ये लेफ्ट एट्रियल वार्ट में कौन सा हो गया, बाइकैस्पिड। और राइट में कौन सा होता है, तो ट्राइकैस्पिड वॉल्व होते हैं। इसे मिट्रल वॉल्व के रूप में भी आप जानते हैं लेफ्ट वाले को। तो अपने को मालूम चल गया ये चीज। तो ये कह रहा है कि हार्ट के यहां पर इस वाले पार्ट पे, मतलब ये वाला जो पार्ट था आप जानते हैं ट्राइकैस्पिड, इसका मतलब मालूम चल गया आपने को ये राइट साइड वाली बात कर रहा है। अगर वो, अ, थोड़ा सा डैमेज हो जाता है तो क्या होगा, तो यहां से आपको मालूम है जब ब्लड यहां से यहां वाले पार्ट में आएगा तो यहां से निकल कर ये वापस जा रहा होता है, जैसे अपन नॉर्मली जानते हैं। तो यहां से क्या हुआ, जैसे ही अपन देखते हैं इस वाले स्ट्रक्चर में कि क्या स्टेप बनेगा कि देखो the flow of blood into the pulmonary artery will be reduced. आपको मालूम चला यहां पर ऐसा होने से क्या हुआ, रक्त का प्रवाह पल्मोनरी धमनी में कम होगा क्योंकि वहां पर कुछ डैमेज हो गया है। ये लाइन याद रखना, इससे काफी किसी टाइप का आ सकता है। मान लो यहां तो इसने स्पेशली ट्राइकैस्पिड का दे दिया, वो पता नहीं कौन से वॉल का दे, तो आपको ये लाइन याद होनी चाहिए बेटा। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा भी लगा होगा और इससे आपको याद भी रहेगा, ये जरूर ध्यान रखिए। नेक्स्ट देखो, आपसे पूछा गया यहां पर कि वॉमन कैप्सूल जो होता है उस वाले पार्ट में जो नाइट्रोजन वेस्टेज जाते हैं वो कौन लेके आ रहा होता है कि the vessels lead to the blood containing the nitrogenous waste into the Bowman capsule is known as. तो यहां पर कौन सा हुआ, इसमें बताने की जरूरत ही नहीं रही, फर्स्ट ही आंसर चला जाता है फ्रेंच या फिर अभिवाही धमनी का आंसर चला जाता है। और आप ये भी जानते हैं कि इस वॉमन कैप्सूल में बॉडी में जैसे कि ब्लड को लाना और यहां से ले जाना, भाई जैसे मान लो इसका डायमीटर ज्यादा है, इसका डायमीटर कम है, लेकिन ब्लड का लाना और ले जाना, वैसे तो देखो आर्टरी और वेन का काम है, लेकिन इस वाली में कौन काम करता है, दोनों ही यहां पर धमनी है, मतलब आर्टरियोल्स धमनी का ही काम कर रही है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, आपको याद होनी चाहिए। और ये लेके आती है, इसका मतलब यहां पर कौन सा हो गया, इफ, अ, यहाँ एफरेंट आर्टरियोल वाला आंसर चला जाता है। तो इसका मतलब आपका ये फर्स्ट आंसर चला गया। नेक्स्ट देखो, यहां से पूछा गया कि रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट, और फिर किसके बारे में पूछा गया है, चारों को पढ़ के, और आपको देखो किसके, how many statement are correct about the joint diastole. अब देखो अपने को जॉइंट डायस्टोल मालूम होना चाहिए।
आपको अच्छी तरह मालूम है, जैसे मान लो मैंने यहाँ ये इस प्रकार से पूरे पार्ट बता दिए और यहाँ मैं 0.1 से स्टार्ट कर रहा हूँ, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8। तो इसका मतलब अपने को मालूम चला कि जैसे मान लो मैं अंदर वाले को मान लेता हूं एट्रियल, अंदर वाले को क्या माना मैंने एट्रियल, और बाहर वाले को माना मैंने वेंट्रिकल्स। तो यहां पर अगर मान लो अगर सिस्टोलिक स्टेज है और दोनों सिस्टोल साथ होते नहीं अपने को मालूम है, और ये बाहर के रूप में आपके सामने यहां से ये इस प्रकार से सिस्टोलिक स्टेज हुई। अब वो पूछ रहा है जॉइंट डायस्टोल के लिए, मतलब आपके पास जॉइंट डायस्टोल देखो दोनों ये इस प्रकार की स्टेप में, इसका मतलब जॉइंट डायस्टोल की वैल्यू कितनी हुई अपने पास 0.4, बिल्कुल सही बात है। अब इसमें क्या क्या हुआ होगा, अब देखो इसमें क्या होगा, all the four chamber of heart is the relaxed, बिल्कुल चारों चैम्बर ऑफ the heart क्या है रिलैक्स्ड। इसका मतलब इस डायग्राम से पक्का मालूम चल रहा है ये फर्स्ट सही है। फिर कह रहा है कि tricuspid and bicuspid valve open, अब आपको मालूम है दोनों ही ओपन होंगे तभी वहां पर ब्लड आएगा, तो रिलैक्स तो आएगा ही। फिर blood from the pulmonary veins and vena cava flow into the left and right ventricles, ये भी बिल्कुल सही हुआ। The semilunar valves are closed, नहीं ये अगर मान लो होगा तो फिर ब्लड बाहर निकलने लग जाएगा, इसका मतलब ये तो फिर सिस्टोलिक स्टेज में आ जाएगा, वेंट्रिकल सिस्टोलिक में, तो इसका मतलब डायस्टोल जो भी जॉइंट डायस्टोल है उसके लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो यहां आपको मालूम है कि जितने भी स्टेटमेंट थे टोटल सारे करेक्ट है। जैसे फर्स्ट आपको मालूम चला हृदय के चारों कक्ष की अवस्थाएं बिल्कुल एक रिलैक्स में होनी चाहिए, ट्राइकैप्सिड और बाइकैप्सिड वॉल बिल्कुल खुले होने चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर जो पल्मोनरी वेन और ये एरोटा वाले पार्ट जो राइट और लेफ्ट वाले में जो वेंट्रिकल्स में अपना रिलेशन बनाते हैं वो भी वहां पर इस प्रकार से ब्लड को पहुंचाने में रहे। और इसके अलावा सेमिल्यूनर वॉल बंद होने चाहिए, तो ये भी आपको मालूम है यहाँ पर बंद है। इसका मतलब ये स्टेटमेंट देखा जाए तो चारों ही सही है, इसका मतलब इसमें आंसर आपके पास कौन सा चला गया, थर्ड, मतलब यहाँ पर फोर्थ, मतलब ये चारों ही बिल्कुल करेक्ट है। ये आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, मुझे उम्मीद है कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट देखो, उसके बाद देखते हैं आप कि यहां पर अपने देखा कि the globins content human blood are the primary involve. वैसे हम जानते हैं कि जैसे मान लो एल्बुमिन होती है उसका रिलेशन किससे होता है, ऑस्मो रेगुलेशन से, और एक ग्लोबिन का रिलेशन जो होता है वो किससे होता है, यहाँ हमेशा एक तरह से इम्यूनिटी वाली स्ट्रक्चर से या प्रतिरक्षा से होता है। तो आप जानते हैं अगर ए एल्बुमिन आता तो यहाँ ऑस्मोलैरिटी होता, लेकिन पूछा क्या गया है, यहाँ ग्लोबुलिन पूछा गया है, और ग्लोबुलिन के बारे में अगर पूछा गया है तो ग्लोबुलिन स्पेशली क्या काम कर रही है, तो हमारी सुरक्षा या फिर डिफेंस में हेल्प कर रही है। तो defence mechanism of the body बहुत ही सही है, सटीक है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए आपको ये भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखो, फिर आया यहाँ पर देखो ये आर एच फैक्टर से कि यहाँ डॉक्टर सजेस्ट कर रहा है कि एक से अधिक बच्चे हैं वो उससे को करने में दिक्कत आ सकती है या उनमें नहीं होने चाहिए एक से अधिक बच्चे, तो वो कौन सा पार्ट हो सकता है। आप जानते हैं ये प्रश्न स्पेशली यहाँ इरिथ्रोब्लास्टिस फेटालिस से लिया गया है। आप अच्छी तरह जानते हैं आर एच पॉजिटिव यहाँ मेल और इसका cross R H negative female के साथ यहाँ क्रॉस होता है, तो निश्चित है फर्स्ट चाइल्ड में तो यहाँ पॉजिटिविटी में कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन उसके बाद जो आएंगी तो वहां पर क्या हो जाएगा, इरिथ्रोब्लास्टिस फेटालिस होने लग जाएगा। तो डॉक्टर जो सुझाव दे रहा था अपना, तो वो क्या किसके लिए दे रहा था, इसके लिए कि आर एच पॉजिटिव यहाँ मेल और आर एच नेगेटिव फीमेल है, इस कारण से आंसर आपका यहाँ पर सेकंड चला जाता है। बहुत ही सिंपल था। फिर नेक्स्ट देखो, यहां आपको मैच करवाना है कॉलम फर्स्ट और सेकंड से, तो देखो क्या होता है। सबसे पहले आपसे पूछा गया लिम्फेटिक सिस्टम। लिम्फेटिक सिस्टम में आपको मालूम है to drain back to the tissue fluid to circulatory system. अब देखो यहाँ सर्कुलेटरी सिस्टम में, इसका मतलब इनको कभी भी यूं मैच नहीं करवाना चाहिए, आपको आंसर यही लिख लेना चाहिए कि वास्तव में यहाँ पर आपके पास पहले आया थर्ड, फिर यहाँ पर आपके पास पल्मोनरी वेन, आपको मालूम है ये वेन एक तरह से एक्सेप्शनल पार्ट पे होती है, अपवाद होती है क्योंकि इसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। इसका मतलब यहां पर आपके पास पहला ही आ जाता है कैरीज the oxygenated blood. फिर उसके बाद में थ्रोम्बोसाइट, इसका रिलेशन आपको मालूम है ब्लड क्लोटिंग से होता है, तो निश्चित रूप पर आपके पास ये आ गया। और फिर लिम्फोसाइट के रूप में है तो ये इम्यूनो रिस्पॉन्स के लिए जिम्मेदार होती है, तो यहाँ सेकंड आ जाता है। तो अपन को क्या देखना है, third one fourth three, third one यहां पर फोर्थ और सेकंड आंसर आप देखते हैं। तो देखो थर्ड अपने पास इसमें है, लेकिन फिर वन, फिर यहां पर देखो ये यहां से रॉन्ग हो गया, तो इसका मतलब इसमें वाले में आप, आप देखते हैं, तो मैच तो करवाना ही पड़ेगा बेटा, third first fourth and second, third first fourth and second, इसका मतलब आपका सेकंड आंसर चला जाता है। बहुत ही सही सटीक काम। नेक्स्ट देखते हैं आप, यहां से ब्लड क्लोटिंग से आपको मालूम है 2021 में ब्लड क्लोटिंग से आया भी था, बहुत सिंपल सा था, इसलिए थोड़ा सा एनसीईआरटी की लाइन है आपको अच्छी तरह मालूम होनी चाहिए। यहाँ स्टेप बताई गई है कि यहाँ क्या एक सही सीक्वेंस हो सकती है ब्लड क्लोटिंग के लिए। तो यहाँ देखो क्या ऑप्शन होगा, पहला है थ्रोम्बोप्लास्टिन फॉर्मेशन। आप जानते हो कोई भी टिश्यू है और वो अगर डैमेज होता है तो वहां से इस प्रकार के या कोई प्लेटलेट्स के पार्ट में से कोई पार्ट निकलता है तो थ्रोम्बोप्लास्टिन का फॉर्मेशन होता है। उसके बाद में conversion of thromboplastin to thrombin, इसका मतलब ये फर्स्ट हुआ और ये सेकंड हुआ। फिर उसके बाद में formation of the fibrin polymer, ये वास्तव में थर्ड हो गया, और लास्ट में फॉर्मेशन ऑफ the clotting ये फोर्थ हो गया। इसका मतलब सीरीज से ही, सिस्टम से ही आपके पास पूछा गया है, इसका मतलब ए बी सी और डी, इसका आंसर ये चला जाता है। मैं समझू शायद उम्मीद है ये आपका काफी बहुत सही तरीके से गया होगा। इंपॉर्टेंट है, आप किसी चीज को एनसीईआरटी से बाहर नहीं लें, लेकिन आपको आना भी चाहिए अच्छी तरह।
अब देखो यहां पूछा गया है आपसे कि जो डायग्राम दिया गया है इस डायग्राम में आपको किसके लिए सिस्टमिक सर्किल यहां सर्कुलेशन पूछा गया है। सिस्टमिक सर्कुलेशन क्या होगा, किस प्रकार से चलेगा। अब आपको मालूम है एक होता है पल्मोनरी और एक होता है स्टिक स्टेप। तो इसका मतलब राइट वेंट्रिकल से अगर मान लो अपनी ये बात करें किस साइड जाएगा। अब देखो यहां से इस, इस ये पार्ट हुआ फिर यहां गया, तो ये तो एक पल्मोनरी स्टेप हुआ ना। जबकि सिस्टमेटिक क्या होता है, ये वाला पार्ट फिर यहां से बॉडी पार्ट फिर यहां से यहां जा रहा है, तो इसका मतलब सिस्टमेटिक स्टेप हुई इधर वाली पार्ट पे। तो यहां से क्या होगा, पहले आप लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ चले, फिर उसके बाद में आपके पास बॉडी पार्ट के पास आ गए, और फिर उसके बाद में आप राइट वेंट्रिकल की तरफ चलते हैं। तो इसका मतलब लेफ्ट वेंट्रिकल, बॉडी पार्ट और राइट वेंट्रिकल की स्टेप में आपका आंसर यहाँ थर्ड चला जाता है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बहुत सिंपल सा था, बस थोड़ा सा पल्मोनरी और सिस्टमिक दोनों के बारे में आपको थोड़ा सा नॉलेज होना जरूरी था। उसके बाद देखो नेक्स्ट, यहां पर आपके पास पूछा गया, अब ये इसमें पूछा गया है कि जो एक पार्ट दिए हुए हैं उनको फुलफिल करना है आपको। तो यहाँ है formed element of blood content. अब देखो क्या होता है, सबसे पहले अपने को मालूम होना चाहिए कि जैसे मान लो ब्लड है, तो ब्लड में आपको मालूम है एक तो होती है प्लाज्मा, एक फॉर्मेटिव ब्लड, ब्लड कार्पल्सेस। अब आपको मालूम है 55% की स्टेज होती है एक, और एक कितना होता है 45% की स्टेज होती है। अब इसमें पूछा क्या गया देखो कि जो पार्ट है फॉर्मेटिव एलिमेंट के रूप में वो कितना है, तो इसका मतलब आपको मालूम चल गया 45% ये है। पहले इस एन, ऐसे इस टाइप के जो प्रश्न आए ना, तो अपने पेन से आंसर ऑप्शन बाद में देखना चाहिए, उसी दौरान अपने नॉलेज को पूरा अपडेट करते हुए बिल्कुल पेशेंस, मतलब मस्त रहे लेकिन खुश रहे, लेकिन सीरियस रहे उस प्रश्न के प्रति कि वो क्या पूछना चाह रहा है, उसी में भर देना चाहिए, जिससे कि अपने मालूम चल जाए कि ये हम किस तरीके से कर पाएंगे। तो देखो यहाँ क्या होता है, सबसे पहले आपने देखा कि यहां पर ये पूछा गया फर्स्ट में तो 45% आ गया। फिर पूछ रहा है most evident of the white blood cells. अब आपको मालूम है यहां सबसे ज्यादा सिक्सटी, 65% के आसपास 65, तो यहां पर कौन सा हो गया, न्यूट्रोफिल्स के रूप में आपको मालूम चल जाता है ये है। फिर healthy adult man average content to the RBC के बारे में पूछा गया है यहाँ, तो आपको अच्छी तरह मालूम है ये 5 से 5.5 मिलियंस के रूप में यहां पर आंसर आ जाता है। फिर अगला क्या पूछ रहा है कि यहां पर यह पूछा गया गया टू the RBC, RBC का कब्रिस्तान कौन है, तो यहां हो गया स्प्लीन। अब यहां अपन ने पूरा भर लिया। अब यार इतना जब हम पूरा यहीं पर आंसर, अ, चेक कर लेते हैं तो नीचे वाला ऑप्शन कैसे गलत हो सकता है, इसलिए ऐसे प्रश्नों को वहीं पर ही पूरा करना चाहिए, क्योंकि नॉलेज तो होता है। देखो एग्जाम में बैठते हैं सब कुछ अपने को आता है, बस थोड़ा सा डर होता है, उस डर से ही अपने को बाहर निकलना होता है। तो इसलिए आप देखो बहुत सिंपल से फॉर्म में अब मिलाते हैं अपन, पहला कौन सा आया 45% किस किस में है भाई, देखो 45% यहां पर भी मिल रहा है, यहां पर भी मिल रहा है, यहां पर भी मिल रहा है। इसका मतलब एक ऑप्शन आपके पास हुआ जो नहीं हो सकता। लेकिन अब अपन आगे चेक करते हैं। फिर देखो सेकंड डब्ल्यूबीसी में सबसे ज्यादा कौन सी है, तो न्यूट्रोफिल्स। अब देखो यहां पर ये हो गया, लेकिन ये न्यूट्रोफिल्स यहां से ही हुआ। फिर उसके बाद में यहां पर देखो क्या कह रहा है, और ये भी सही हुआ, चलो ठीक है, अपने पास अब दो बच गए। अब आपको, लेकिन ये तो पहले ही गलत हो गया था, इसलिए अपने को करने की जरूरत ही नहीं थी। अब देखो यहां पर इसका मतलब न्यूट्रोफिल्स की स्टेप यहां पर मिल गई अपने को, तो आंसर आ गया यहीं पर ही। फिर उसके बाद में पांच से पांच पॉइंट पांच मिलियन यहां आ रहा है, और ये प्लीहा आपको मालूम है, आप अच्छी तरह जानते हैं स्प्लीन, तो इसका मतलब आपके पास आंसर कौन सा चला जाता है, फोर्थ चला जाता है। मैं समझू शायद ही गलत हुआ होगा, अच्छी तरह आपको मालूम होगा। आप ऐसे प्रश्नों को वहीं पर ही सही करने की कोशिश करें, गलत होने के चांस ही नहीं रहेंगे। फिर नेक्स्ट देखो, जैसे ही अपने पास नेक्स्ट आता है कि एक ऐसा स्टेप जो कि, अ, एक रेड जो फाइबर्स होते हैं उनमें कौन-कौन से स्टेटमेंट कौन से हैं। यहाँ पर एक स्पेशली कह रहा है कि यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया भरपूर होता है, मायोग्लोबिन भरपूर होता है। अब ये लाइन एनसीईआरटी में देखो आपने, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम ये डिक्रीज स्टेप में होनी, कम होनी चाहिए, तो इसका मतलब सी तो यहां रॉन्ग हो गया। फिर एटीपी उत्पादन के लिए बिल्कुल आपको मालूम है कि यहां पर depend on the aerobic process for the ATP production, ये सही हुआ, ये सही हुआ, ये सही हुआ, आपके पास सी गलत हुआ। फिर उसके बाद में give the like red स्प्रेंस, और वो इसी कारण से लाल भी आपको दिख रही है मायोग्लोबिन परसेंट, इसका मतलब ये भी सही हुआ। तो इसका मतलब एक दो तीन और चार यहां पर सही है, तो ये चार सही है, तो इसका मतलब आपके पास सेकंड आंसर चला जाता है, ज्यादा सोचने की जरूरत है ही नहीं इसमें। फिर नेक्स्ट देखो, अब पूछा गया कि जो एक तरह से ऑब्लिगेटरी वाटर रीअब्जर्वेशन, मतलब विदाउट एनर्जी यहां आपके पास कौन सा है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी इसमें, सीधा ही आंसर जा रहा है फर्स्ट, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखो, फिर उसके बाद में आप देखते हैं यहां पूछा गया कि hormones responsible for the absorption of the water in DCT. आपको मालूम है कंडीशनल फॉर्म होती है, जैसे मान लो आपने देखा ये वाला पार्ट बना, यहां से ये पीसीटी वाला पार्ट बना, हेनले लूप बना, यहां से डीसीटी वाला पार्ट बना, यहां से, और एनसीईआरटी में साफ-साफ लिखा हुआ है कि यहाँ डीसीटी जो होती है वो एक तरह से कंडीशनल फॉर्म पे काम करती है, और वहां पर एब्सॉर्ब करेगा तो डीसीटी पर आपको मालूम है एडीएच एंटी डायूरेटिक हार्मोन स्टेप लेगा, इसलिए ये भी आपका सही हुआ होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखा। नेक्स्ट देखो, उसके बाद आपके पास आता है कि जब मसल्स में कॉन्ट्रेक्शन होता है तो उस दौरान आपको क्या दिखेगा, during the muscles contraction A band decrease, ऐसा नहीं होता है, नहीं तो एन आई से होता ही नहीं। I band and N zone decrease या डिसअपियर, बिल्कुल सही है, यहाँ सेकंड ही आंसर चला जाता है, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि आपको अच्छी तरह मालूम है, यहाँ पर आपको मालूम है जेड जेड लाइन है, यहाँ से आपको मालूम है ये दोनों लाइन है, और ये वाली आपके पास कौन सी है, जस्ट आपको मालूम चल गया होगा, ये ए बैंड हुआ और ये I band हुआ और बीच में यहाँ से एच जोन होता है, तो ये डिसअपियर हुआ है और डिक्रीज से स्टेप में आया है, इसका मतलब सेकंड आंसर चला जाता है। मैं समझू शायद समझ में आ गया होगा, कोई खास बात नहीं थी इसमें, इसलिए नेक्स्ट देखो। फिर उसके बाद देखो आप क्या देखते हैं कि under the glomerulus flow blood flow GG cells release very most. आपको मालूम है जीजी सेल जो होती है वो स्पेशली ग्लोमेरुलस सेल्स के रूप में आप जानते हैं कि कौन सा हार्मोन रिलीज करती है, आप जानते हैं, या कौन सा स्टेप होता है। तो देखो ये सब अलग-अलग स्टेप में थे, आपको पहले ही मालूम था रेनिन, लेकिन ध्यान रखे हिंदी मीडियम वाले बच्चे ध्यान दे, रेनिन में डबल एन आते ही वो डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड हो जाता है, इसलिए आप सिंगल एन का ध्यान रखें। इसलिए यहां पर तो खैर मालूम चल रहा है आपको रेनिन, क्योंकि और कोई ऑप्शन ऐसा है नहीं, दो रेनिन लिखा आ जाते हैं उसमें फिर आपको पहचानना पड़ता। नेक्स्ट देखो, यहां आपके पास आता है एंजियोटेंसिनोजन ए का कन्वर्टिंग हुआ एंजियोटेंसिन फर्स्ट में और फिर हुआ एंजियोटेंसिन सेकंड में। आपको मालूम है ये मैकेनिज्म क्या कहना चाह रही है। जैसे मान लो अपने पास किडनी है, किडनी की जेजी सेल अभी हाल ही में यहां पढ़ के आए हैं, यहां से इसने रेनिन छोड़ा। इधर से आपको मालूम है, जैसे मान लो अपना ये लीवर है, यहां से स्टेप देगा और फिर यहां से आपको मालूम है ये यहां से एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिन में, और फिर यहां से लंग्स के द्वारा, एनसीईआरटी की लाइनें हैं बेटा, अच्छी तरह ध्यान रखना, एनसीईआरटी की लास्ट पैराग्राफ में आप देखेंगे पूरा नजर आएगा, और इसको इसी स्टेप में याद कर लेना। अब यहां से क्या होगा, ये लंग्स के द्वारा ये एंजाइम कन्वर्टिंग, यहां पर, यहां एंजाइम कन्वर्टिंग मतलब कौन सा, ये एंजियोटेंसिनो जो होता है उसको कन्वर्ट करने का काम करता है। फिर उसके बाद में हाइपोथैलेमस या फिर यहां पर स्पेशली आपके डीसीटी वाले फॉर्म पे जाके काम करता है। तो ये मैकेनिज्म आपको समझ में आ गई होगी। तो इसका मतलब कौन काम करता है, तो यहां से रेनिन वाला स्ट्रक्चर हो गया और फिर यहां एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग के फॉर्म पे हो गया। तो इसका मतलब और कोई ऑप्शन ही आपके पास नहीं है। यहां रेनिन और एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम जो लंग्स की स्टेप में आया है, सेकंड आंसर यहां से चला जाता है। बहुत लॉजिकल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। नेक्स्ट देखो, अपने को मालूम चला यहां से कि जो है during the micturition of the urine bladder. अब जैसे मान लो कि जब यूरिन बाहर निकलता है तो यहां पर इस वाले स्ट्रक्चर में तो क्या होता है और यहां जो इंस्पेक्टर्स होता है उसमें क्या होता है, तो आपको मालूम है ये वाला जो पार्ट है वो तो क्या होगा, स्पेशली कॉन्ट्रैक्ट होगा, मतलब संकुचित होगा, और इस वाले पार्ट में क्या होगा, रिलैक्सेशन होगा, जिस कारण से यूरिन इजीली बाहर आएगा। तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन हो गया, ए में तो आपके पास कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्सेशन, इसमें भी ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी, आपके पास ही आंसर है। नेक्स्ट देखो, small amount of the nitrogen waste can be eliminated through the very most NCERT की लाइन है आपके लास्ट पैराग्राफ में अच्छी तरह आपको स्पष्ट मालूम होगा कि जो सैलाइवा होती है वो भी इसमें हेल्प करती है, इसलिए एनसीईआरटी से ही है। वैसे आपको लग ही रहा होगा पूरा एनसीईआरटी ही है, अच्छी तरह आप ध्यान देते तो ये गलत होने के चांस नहीं थे और वैसे नहीं हुआ होगा। नेक्स्ट देखो, यहां अपने पास आया <clears throat> कौन सा स्टेटमेंट इसमें ट्रू और फॉल्स के रूप में है। देखो अब क्या कह रहा है यहां, लग रहा है हार्ट बीट जो होती है वो सिस्टोल और डायस्टोल, एट्रिया और वेंट्रिकल की स्टेप में यहां चलती है, इसका मतलब ये तो ट्रू हुआ। फिर दूसरा कह रहा है कि heart rate decrease less than 50, ये आपको मालूम है 50, ये वैसे ही गलत हो गया। Atria and ventricles can be कोएग्जिटिन सिस्टोल कभी नहीं हो सकता, फट जाएगा वो। आलिंद और नीले संकुचन एक साथ होते हैं, इसका मतलब ये भी गलत हुआ और ये भी गलत हुआ, ये ट्रू हुआ और यहां से कह रहा है कि यहां पर ये पहले होता है, बिल्कुल सही बात है। इसका मतलब आपके पास क्या हुआ, ट्रू हुआ, फिर फॉल्स हुआ, फिर फॉल्स हुआ, फिर ट्रू हुआ। ऐसा मैच करवाते हैं कौन सा है। देखो यहां पर गलत हो गया ये, फिर यहां पर ये से है, यहां आपको बिल्कुल सही मिल रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं है, इसका मतलब आपका थर्ड आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो अपने पास आया मैच कीजिए। अब देखो इसमें आपको मालूम है किससे कौन सा रिलेट है, यूरेमिया पक्का मालूम है कि ब्लड में यूरिया की मात्रा आपके सामने है, इसका मतलब यहां पर फर्स्ट आंसर आ गया। रेनल कैलिकुली क्या होता है, stone crystallization salt form to the kidney, ये सेकंड पे ही आ गया आंसर। फिर थर्ड में क्या कह रहा है, ग्लोमेरुलस नेफ्राइटिस, जहां इटिस लग गया इसका मतलब स्वेलिंग, इंफ्लामेशन, इसका मतलब थर्ड यहां पर आ रहा है। तो देखो फर्स्ट सेकंड और थर्ड, देखो फर्स्ट सेकंड और थर्ड इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें, इसका मतलब फोर्थ आंसर आपका चला जाता है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखो आपके पास पूछा गया यहां पर जो स्पेशली कौन सा पार्ट है जो डायूरेसिस में हेल्प करता है। देखो रास है वो भी बढ़ाएगा, एक अलग स्टेप है, तो यहां पर अपने आप ही एडीएच काम कर ही रहा है, उसके साथ ही रिलेशन होता है। एल्डोस्टेरोन इसके साथ काम करता है। बचा कौन तुम्हारे पास, एक ए एन एफ फैक्टर जो कि बीपी को डाउन करेगा और ये एक तरह से डायूरेसिस स्टेप में लाता है। अब इसमें आपको मालूम चला, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, बिल्कुल सही है। एन एफ जो कि ये तो मालूम है ना आपको होता कहाँ है, ये जो हार्ट वाले एट्रियल पार्ट में होता है वो एक तरह से ए एन एफ फैक्टर के रूप में होता है, जो बीपी को क्या करता है हमेशा डिक्रीज करता है, जबकि रास वाला सिस्टम होता है वो दोनों वो दोनों उसमें क्या होता है बीपी इंक्रीज होता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट ध्यान रखिए आप। नेक्स्ट देखो उसके बाद में आपके पास आता है, इसमें से गलत आपको चयन करना था कौन सा पार्ट है। अब देखो फाइंड द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, पहला कह रहा है एनएफ इंक्रीज द सोडियम, इसका मतलब ये तो बिल्कुल अभी हाल ही में ही बताया था कि वास्तव में ही वो इस प्रकार का काम करता है, क्योंकि बीपी जब डिक्रीज होता है तो डॉक्टर एडवाइस नहीं देता भाई नमक खाओ, लेकिन बीपी हाई होता है तो कहता है नमक बंद कर दो, इसका मतलब ये तो सही हुआ। दूसरा क्या कह रहा है, if the nephron of one kidney are the damage and new nephron are formed, कभी नहीं हो सकता, नहीं तो फिर किडनी ट्रांसप्लांट करने की जरूरत कहां थी, वो तो बनता रहता वहां पर, वो तो एक किडनी दूसरी किडनी का काम मान लो ले रही है, ऐसे थोड़ी ले रही है वो। एक किडनी में अगर मान लो कोई नेफ्रॉन अगर मान लो हट गया तो नया बन जाए तो फिर तो वो किडनी काम में खराब ही नहीं होगी ना, इसलिए यही यहाँ गलत है, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है बेटा। मतलब आपको याद रखना है इसमें सेकंड आंसर गलत, मतलब पूछा ही गलत है, इसका मतलब आंसर चला गया आपका सेकंड। नेक्स्ट देखो नेक्स्ट आया यहाँ पर मैच करना था, यहाँ मैच आपको आपने पक्का किया। देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, ये एक अमोनियोटेलिज्म के रूप में है तो वही है सेम, आप मैच करवाओ। देखो सबसे पहले यहाँ पर आपके पास आ गया बोनी पीसेस, फिर वॉमन कैप्सूल का रिलेशन हो गया तो ये हो गया आपके पास ई, मतलब एक तरह से इस रेनल टेबल से। फिर उसके बाद में देखो यहाँ पर ये हो गया आपके किससे, डी, एक तरह से एक यूरिनरी ब्लेडर से। फिर यहाँ यूरिकोटेलिक के रूप में तो निश्चित है यहाँ हो गया ए, और लास्ट में एडीएच, तो बचा ही तुम्हारे पास बी है, तो आंसर कौन सा गया, सी, फिर उसके बाद में ई, फिर उसके बाद डी, फिर उसके बाद में ए और फिर बी। तो देखो कौन कौन से हैं, C E D A B. First ही चला गया, इतना सोचने की जरूरत ही नहीं थी यार। फिर देखो नेक्स्ट कौन सा है, यहां पर आपसे पूछा गया, बहुत ही ध्यान रखने की जरूरत है, बिल्कुल कॉन्सेप्ट है, एनसीईआरटी बेस्ड है। बिल्कुल आपने देखा कि इसमें पूछा गया है क्या कि यहां एक ए और बी पार्ट दिया गया। जैसे मान लो आप ये ऊपर वाला पार्ट आपके पास यहां से आप देखते हैं, अब इससे आप नीचे जाते हैं तो ये पार्ट कौन सा हो गया, कॉर्टिकल पार्ट, और ये हो गया मेडुला पार्ट। और ऑस्मोलरिटी आपको मालूम है कि यहाँ 300 से जस्ट 1200 तक की स्टेप में चलती है, लेकिन याद रखना पड़ेगा क्या यहाँ यूनिट भी आपको मालूम होनी चाहिए। अब देखो ए क्या है, ऑस्मोलरिटी ऑफ कॉर्टेक्स, और बी क्या है यहाँ, ऑस्मोलरिटी मेडुला, तो नीचे की तरफ जाएगा। अब देखो ये 300 ऑस्मोल पर लीटर कभी नहीं है यहाँ, ऐसा क्या है ये। अब देखो यहां से फिर कह रहा है 1200 ऑस्म पर लीटर, फिर उसके बाद में 300 ऑस्म पर और फिर 300, तो इसका मतलब ये भी हो गया। अब देखो यहां ये वाला पार्ट एनसीईआरटी से मिली ऑस्म पर लीटर और मिली ऑस्म पर लीटर, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है, आपके पास आंसर यहीं से मिल जाता है। बहुत अच्छा था, आपका सही हुआ होगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट इसमें आपको सीरीज जो पूरी है उसको आप पूरा फॉर्म याद होना चाहिए। जैसे मान लो अपन बात करें, यहाँ से ये वाला पार्ट बना, फिर यहाँ से ये वाला पार्ट बना, फिर यहाँ से ये, फिर यहाँ से ये, फिर यहाँ से ये, फिर लास्ट में आप जानते हैं, फिर यहाँ से कलेक्टिंग डक्ट के रूप में, फिर लास्ट में क्या चलता है। अब देखो अगला पूछ रहा है एक सीक्वेंस से सही क्रम ढूंढिए। आपको मालूम है वॉमन कैप्सूल, अब इसमें है क्या, कहीं नहीं है, इसका मतलब आपको कहां से स्टार्ट करना है, पीसीटी से। तो सबसे पहले कौन सा आया, पीसीटी। और पीसीटी आप देखते हैं यहां पर आपके पास पहला यहां आया पीसीटी में एफ, तो एफ तो सब में ही है बेटा। फिर देखो यहां से ये पार्ट नीचे की तरफ जा रहा है, तो इसका मतलब डिसेंडिंग स्टेप, तो इसका मतलब बी वाले स्ट्रक्चर में, तो यहां पर और यहां पर वाली स्टेज है। फिर उसके बाद में क्या कह रहा है ये कि इसके बाद कहां आगे चलेगा, फिर देखो ऊपर असेंडिंग स्टेप में आएगा, इसका मतलब फिर ए, ए तो इसमें भी है और इसमें भी है। फिर उसके बाद में यहां से आया डीसीटी वाले स्ट्रक्चर में। अब देखो डीसीटी कौन से नंबर पर आ गया, सी पे, यहां से आपके पास आ जाता है, सी में आ गया, यहां पर आपके पास ये वाला रूप, तो इसका मतलब ये भी यहां पर सही है। अब देखो यहां लास्ट में जाके मालूम चल रहा है यार, तो देखो आपको मालूम है कि अब क्या डी पे क्या बनेगा, तो डी पे आपके पास क्या है, कलेक्टिंग डक्ट, और ई पे क्या है आपके पास, रेनल पेल्विस स्टेक है। तो इसका मतलब बचा ही स्टेप से था, तो यह आंसर आपके पास चला जाता है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, आपको मालूम ही चल गया कि यही है और तो है ही नहीं है। नेक्स्ट देखो, यहां से अपने पास आया कि किडनी जो होती है वो यहाँ कितने डिफरेंशिएट पाथ में होती है, तो कॉर्टेक्स और मेडुला ये दो पार्ट है, इससे आंसर ये चला गया। फिर देखो नेक्स्ट, यहाँ डायग्राम दिया हुआ है, आपको पहचानना है कौन सा पार्ट किसमें है। देखो ए यहाँ पर इधर तक यहाँ तक जा रहा है, इसका मतलब ये रेनल कॉलम है और ये कॉलम ऑफ वर्टनी के नाम से जानते हैं। तो ए तो यहाँ पर ये वाला पार्ट हो गया। अब इसमें ए कौन सा पार्ट है, ये ये वाला है और ये वाला है। फिर बी में ये वाला पार्ट हो गया कौन सा, पिरामिड स्टेप में मेडुलरी पिरामिड। फिर सी में यहाँ कॉर्टिकल पार्ट है, इसका मतलब इसमें भी आ रहा है। फिर डी में यूरेटर है, फर्स्ट में मालूम चल रहा है, इसका मतलब इसका आंसर आपके फर्स्ट चला जाता है। नेक्स्ट देखो, उसके बाद देखो यहां से अगला पूछ रहा है which of the following is the excretory structure of most of insect including the cockroach। देखो कॉकरोच से, वैसे भी कॉकरोच से और इंसेक्ट दिया हुआ है तो वैसे ही मालूम चल गया। देखो नेफ्रीडिया है तो इसका मतलब ये अर्थवॉर्म में चला गया, एंटीनरी पार्ट है क्रस्टेशियन में चला गया, फ्लेम सेल्स है तो वो आपको प्लेटिहेलमिन्थीस वाले एनिमल्स में चले जाते हैं। और फिर आपके पास यहां से कौन सा बना, मेलपिगी ट्यूब। ध्यान रखिए मेलपिगी ट्यूब मतलब थर्ड आंसर चला जाता है। शायद अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट यहां से बहुत ही देखो कितना शानदार था कि बच्चे ने थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया हो, 10 से 12 सेंटीमीटर होता है, 5 से 7 सेंटीमीटर है, फिर 2 से देखो यहाँ एम एम कर दिया, यहाँ ग्राम था, जरा सा भी ध्यान नहीं दिया तो कई बच्चे तो इसको फर्स्ट ही कर आए, जबकि वो तो गलत हो ही गया था। फिर सेकंड में देखो यहां पर इसने इसको गलत कर दिया क्योंकि एमजी दे दिया। फिर यहां देखो यहां से फिर एमजी दे दिया, ये फिर गलत हो गया। फिर यहां पर देखो 10 से 12 सेंटीमीटर आपको मालूम है लंबाई चल गई इसकी। फिर इसकी आप जानते हैं चौड़ाई 2 से 5 और 2 से 3 और फिर एक से एक से बीस, एक सौ बीस से एक सौ सत्तर ग्राम, इसका मतलब आपका पास फोर्थ आंसर चला जाता है। एनसीईआरटी में आपको मालूम है लंबाई चौड़ाई मोटाई जो भी है और इसका वेट कितना होता है किडनी का, वो एनसीईआरटी की लाइन से है। अच्छी तरह ध्यान रखना, आप इस टाइप के प्रश्न आ जाते हैं, सिली मिस्टेक कर जाते हो तो अपने को नहीं करनी है। फिर देखो नेक्स्ट, यहां आपने देखा चूज the correct statement. अब देखो क्या कह रहा है, ammonia, urea and uric acid is major form of nitrogen waste excreted by the animals. पहला ही सही है यार, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। फिर भी देख लेते हैं, uric acid is the more toxic, ये फिर गलत हो गया। फिर ammonia is the less toxic, ये फिर गलत हो गया। Urea is not harmful so excrete not required from the body, ये तो करना ही पड़ेगा कुछ मात्रा में, तो आपको मालूम है यहां से निकलता ही है, इसका मतलब फर्स्ट आपका आंसर चला जाता है। यस, नेक्स्ट देखो, फिर यहां से आपके पास आया कि यहां पर आपसे पूछा गया कि जो मोमेंट है वो यहां पर दिया गया है और कितने टाइप का मोमेंट है। तो देखो मस्कुलर, सेलेरी, फजलरी एंड अमीबॉइड, लेकिन किसमें ये पहले देख लेते हैं हम, क्योंकि कई बार क्या है बच्चा पूरा पढ़ता ही नहीं है, वो सोचता है सारे ही सही ही है। अरे भाई ठीक है फैसिलरी मोमेंट स्पर्म में है, लेकिन वो देखो पूछ क्या रहा है यहाँ, फीमेल, इसका मतलब फीमेल का ध्यान रखना था। तो फीमेल में देखो मस्कुलर मोमेंट होगा, सिलरी मोमेंट होगा और एमीबॉइड मोमेंट। न्यूट्रोफिल्स ये करेगी, यहाँ फेलोपियन ट्यूब में हो जाएगा, मस्कुलर मोमेंट कर ही रहा है, इसका मतलब ए बी और डी, ये कौन से में है, ए बी डी है, मतलब थर्ड में आंसर चला जाता है। ये भी आपका सही हो गया होगा, लेकिन ध्यान रखना मेल में और फीमेल में, मतलब अच्छी तरह ध्यान रखना है आपको, पूरा प्रश्न पढ़ के ही आंसर दें। फिर देखो नेक्स्ट, यहां से आपसे पूछा गया कि स्केलेटल मसल्स आर, यहां पर देखो कितना मतलब एक वॉलेंट्री मसल्स है और वॉलेंट्री मसल्स से कहां पर प्रेजेंट होती है। अब देखो यहाँ यूरिनरी ब्लेडर आ गया, इसका मतलब ये अपने हाथ में नहीं है, ये भी आ गया तो ये भी अपने हाथ में नहीं है, फिर उसके बाद में हार्ट आ गया तो देखो ये भी अपने हाथ में नहीं है, फिर देखो लेग, टंग, ये अपने हाथ में किस स्टेप में थी, लेकिन यहाँ फिर से किडनी वाले स्ट्रक्चर आ गया तो इसका मतलब थर्ड में ही वॉलेंट्री स्टेप थी। अच्छा है, मालूम चलना चाहिए आपको, एनसीईआरटी से ही है, कोई इतना टफ नहीं है। फिर देखो नेक्स्ट, यहां आपके पास आया component of the actin filament. अब देखो एक्टिन फिलामेंट पूछा तो इतना तो पहले मालूम चल गया, देखो मायोसिन आ गया, इसका मतलब गलत हो गया, फिर ये आ गया लाइट मियोमायोसिन, ये फिर गलत हो गया, फिर आ गया मायोसिन, फिर गलत हो गया, इसका मतलब आपके पास ये तीनों ही गलत है, बचा ही तुम्हारे पास एक ही ऑप्शन है, इसलिए फोर्थ आंसर चला जाता है। ये सबका सही हो गया होगा, कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए। फिर देखो नेक्स्ट, यहां से डायग्राम दिया हुआ है, आपको मालूम है ये डायग्राम से एक्स वाई जेड अपने को देखना है। देखो अब यहां थोड़ा सा हिंट मिल जाना चाहिए अपने को, आपको मालूम है जेड यहां पर किस पे दिया हुआ है, तो आपको मालूम है इसे एफ एक्टिन। ऐसे प्रश्नों पे हमेशा नाम लिख लेना चाहिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन यहाँ ट्रोपोनिन के रूप में आ गया और फिर एक्स की स्टेप आप देखते हैं तो ये ट्रोपोमायोसिन की स्टेप में आ जाता है। तो आपके पास देखो वैसे जेड में देखा जाए तो आपके पास एफ एक्टिन की स्टेप ही है, तो आपके पास फर्स्ट ही आंसर चला जाता है। इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी का डायग्राम है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सिंपल है, थोड़ा ध्यान रखें आप। उसके बाद देखो नेक्स्ट, यहां पूछा गया, वेरी मोस्ट है, आपको पक्का मालूम होना चाहिए कि मसल्स फटीग, अब हम ज्यादा काम कर लेते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि किसी के घर में शादी होती है या कोई फंक्शन होता है, बहुत काम कर लेते हैं तो पांव दर्द करने लग जाते हैं, हाथ पांव पूरा शरीर काम करने, थोड़ा सा कम काम करने लग जाता है, मतलब दर्द सा फील होने लग जाता है। तो इसका कारण क्या रहा होगा कि मसल्स में जहां पूरी ऑक्सीजन की मात्रा जानी चाहिए, ग्लूकोज जाना चाहिए, वो नहीं जा पा रहा है, और वहां उसकी जगह क्या जम जाता है, लैक्टिक एसिड का जमा हो जाता है। इस कारण से ये आंसर जा रहा है। तो यहां आंसर क्या गया, लैक्टिक एसिड डिपोजिशन के कारण ऐसा होता है। नेक्स्ट, फिर देखो नेक्स्ट यहां पर क्या आया, ये कह रहा है in the human the dorsal side of ribs of two यहाँ articulation surface present in ribs is called. निश्चित देखो यहाँ से रिब्स में ये वाले स्ट्रक्चर के रूप में आ रही है, निश्चित दो है तो बाइसेफेलिक स्ट्रक्चर यार, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है इसमें, तो सेकंड आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो यहाँ आपके पास आया कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट। देखो जब भी इस टाइप के प्रश्न आए तो अपने को यह मालूम हो जाना चाहिए कि ये करेक्ट पूछा गया है या इनकरेक्ट पूछा गया है, तो बेटा थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है यहाँ पर। तो देखो इनकरेक्ट है तो इनकरेक्ट देखो यहाँ glenoid cavity press to pelvic zone, ये तो बिल्कुल सरासर गलत है क्योंकि वहां पर ये आ ही नहीं सकता, पेक्टोरल आएगा। Occipital and parietal bone of the skeleton H fibre zone, ठीक है बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। फिर जॉइंट बिटवीन the यहाँ vertebrae in the vertebral column is the hinge joint, कभी नहीं हो सकता, वो कार्टिलेज जॉइंट के रूप में होता है, इसका मतलब आपके पास यहाँ भी आंसर ये गलत हुआ। फिर यहाँ गॉइड, ये इसमें क्या होता है, जॉइंट्स होते हैं उनमें यूरिक एसिड का डिपोजिशन हो जाता है, इसका मतलब ये भी सही हुआ। तो इसका मतलब ए और सी जो है वो यहाँ पर क्या है, रॉन्ग स्टेटमेंट है। इसमें किसमें ए और सी आ रहा है, थर्ड में, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बहुत एक सिस्टमेटिक मैनर से बनाया हुआ है, आपको पक्का मालूम है कि एनसीईआरटी बेस्ड है। आप थोड़ा सा एनसीईआरटी को अच्छी तरह से ढंग से एक एक लाइन को जहां, अ, जितना पूछा गया उतना आपको मालूम होना चाहिए, गलती हो ही नहीं सकती। नेक्स्ट देखो आपके पास आया यहां पर देखो जस्ट अभी बात कर रहे थे अपन, deposition of the uric acid crystalline in the synovial joint, ये कहां होता है और ये कौन सी डिजीज करता है। निश्चित है यूरिक अम्ल के लवणों को साइनोवियल जॉइंट में, जैसे मान लो ये यहाँ पर बोन है और यहाँ आपके पास ये साइनोवियल पार्ट में यहाँ पर अगर मान लो डिपोजिशन होने लग जाता है और निश्चित पेन होने लग जाएगा, तो यूरिक एसिड का यहाँ पर क्या हो जाएगा, डिपोजिशन होने लग जाएगा, तो निश्चित रूप से जॉइंट्स में दर्द होने लग जाता है और उसे अपन क्या बोलते हैं, गॉइट के नाम से, गठिया के नाम से हम जानते हैं, इसलिए ये किसी का गलत हुआ ही नहीं होगा। नेक्स्ट देखो बेटा यहां पर पूछा गया the progressive degeneration of skeletal muscles mostly due to the genetic disorder is called. Very most है NEET के लिए भी, आनुवांशिक विकारों के लिए आपको एक रूप जो दिया गया वो कौन सा है। देखो आपको मालूम है यहां पर एक मायस्थेनिया ग्रेविस दिया गया, ये मायस्थेनिया ग्रेविस क्या है, एक तरह से ऑटो इम्यूनिटी में आने वाली डिजीज है, इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता। फिर आया मस्कुलर डिस्ट्रोफी, ये यहीं पर आ गया ना यार, कोई दिक्कत ही नहीं है, इसलिए ये आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो वर्टिब्रल कॉन्डाइल, एनसीईआरटी की लाइन है यूं की यूं, किसको कहा गया है आप जानते हैं, फॉल्स जो रिब्स होती है उसको ये नाम दिया गया है। ये आपको मालूम है एट नंबर, नाइन्थ नंबर और टेंथ नंबर पर आती है। इसका मतलब कौन सी पे आंसर, नाइन्थ, एट, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ, जो कि ये वाले स्ट्रक्चर है, फर्स्ट आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, अब यहां से आपके पास पूछा गया कि जो फीमर है कब से पार्ट होता है और वहां पर इसमें हेड में जो, जो फीमर का हेड है वो किसमें फिट होता है, कुल मिला के ये, तो यहां पर एसिटेबुलम में। देखो वहां पर वो पॉइंट गलत था इसलिए गलत हुआ, यहां डायरेक्टली इसके लिए पूछा गया है, तो इसका मतलब ये भी इंपॉर्टेंट है, वेरी मोस्ट है, ध्यान रखना। नेक्स्ट देखो, फिर पूछा गया which is the correct statement, the axial skeletal system comprise one two six bone, एक सौ छब्बीस से नहीं अस्सी बोन से होती है, इसका मतलब wrong. Axial skeletal system consist skull, vertebral column and sternum and ribs, बिल्कुल सही बात है। The appendicular skeletal system comprise one two six bone, एक सौ छब्बीस बोन से बना हुआ है, बिल्कुल सही है। क्रेनियल बोन टेन नंबर, ये कभी नहीं हो सकता। इसका मतलब आपके पास क्या पूछा गया है, करेक्ट स्टेटमेंट, तो आपके पास करेक्ट क्या आया, बी एंड सी, इसका मतलब बी एंड सी आपके पास आंसर आ जाता है। नेक्स्ट देखो, आपको पूछा गया है यहां पर, इसमें भी आपसे देखो फिर यहां गलत या फिर इनकरेक्ट पूछा गया है, रॉन्ग कौन सा है। अपेंडिकुलर स्ट्रक्चर सिस्टम जो होता है वो स्पेशली किससे बना होता है, लिम्स और गर्डिंग, ये मतलब सही बात है। Each bone of limbs made up of the fifteen bone, ये रॉन्ग हो गया। तीस बोन तो वहां पर आपको मालूम होनी चाहिए और तीस तीस साठ वहां आती है, जाने की जरूरत ही नहीं है। इसका मतलब बी तो हंड्रेड परसेंट आपके सामने गलत आ गया। फिर है आर्थराइटिस, इट is मतलब इटिस आ गया, इसका मतलब इन्फ्लेमेशन ऑफ the joint. भाई इटिस का मतलब मैंने बता दिया ना, ये एक बायोलॉजिकल टर्म है जहां पर स्वेलिंग आ जाती है, तो इसका मतलब ये भी निश्चित तौर पर बिल्कुल सही हुआ। फिर देखो अभी हाल ही में ही ये माइनस ग्रेविस जो होता है वो वीक एंड पैरालाइज्ड फॉर्म करता है ऑफ स्केलेटल मसल्स, तो इसका मतलब ये भी सही है। तो केवल बी आंसर यहाँ गलत गया, तो कहाँ आंसर है यहाँ पर आपके पास फोर्थ आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, आगे पूछा गया यहां पर आपको रॉन्ग मैच करना है, किसमें क्या होता है। देखो कार्पल्स, आपको मालूम है ना कि जैसे मान लो अपन बात करते हैं, जैसे मान लो ये पूरा पार्ट हुआ यहां से यहां से यहां से, फिर उसके बाद में ये वाला पार्ट आपके पास यहां से यहां से यहां से आ जाता है, फिर यहां पर आपको मालूम है ये आपके पास ये स्ट्रक्चर के रूप में आपके पास आता है। अब अपने को मालूम चला कि ये एक तरह से कौन सा पार्ट हुआ, यहां आठ के रूप में प्रेजेंट है, यहां पांच के रूप में है, यहां चौदह के रूप में है, अपने को मालूम है। इसका मतलब कार्पल मतलब रिस्ट बोन यहां आठ इन नंबर के रूप में आता है। और उसके बाद मेटाकार्पस, इसमें पाम ही हुआ है पांच नंबर में, इसका मतलब ये भी सही है। फिर फैलेंजेस डिजिटल ये चौदह नंबर पे होती है, आपको मालूम है ना। यहाँ पर आपको मालूम है कि जैसे अपन अंगूठे की बात करें दो, फिर तीन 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 तीन, तो यहाँ आपके देखा बारह और दो चौदह, इसका मतलब ये भी आपका सही है। अब आपके पास टॉर्स पांव वाले में देखो आठ नंबर नहीं आके यहाँ सात आता, क्योंकि एक पटेला के रूप में यहाँ पर अलग हो जाता है। इसका मतलब आपके पास ये रॉन्ग वाली स्ट्रक्चर हुई, इसका मतलब आंसर कौन सा चला गया, इसका फोर्थ नंबर आंसर चला जाता है, क्योंकि गलत पूछा गया और गलत यही है। नेक्स्ट देखो, उसके बाद यहाँ डायग्राम दिया हुआ है, अगला पूछ रहा है एबीसीडी के नाम, आपको मालूम है ये पाँव बिल्कुल आपको देखो टार्सस मेटाटार्सस फेलेंजेस सब दिए हुए हैं, इसका मतलब मालूम चल गया ये वाला वाला पार्ट हिप बोन के रूप में आ ही रहा है। तो ए जो है वो आपके पास कौन सा हो गया, फीमर हो गया, बी यहाँ आपके पास पटेला हो गया, टी आपके पास टीबिया हो गया और एफ यहाँ फिबुला हो गया। इसका मतलब femur, patella, tibia and fibula, first he answer चला जाता है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। एनसीईआरटी का डायग्राम है, मालूम ही है आपको। नेक्स्ट वेरी मोस्ट है, निश्चित आपसे प्रश्न आता है, इसको आपको मालूम करना है। देखो अब इसको ऐसे में मैंने बताया ना, कभी भी इस टाइप से मैच नहीं करवाना है, आप यहीं लिखो। सबसे पहले बॉल एंड सॉकेट जॉइंट के रूप में आपसे पूछा गया, इसका मतलब ball and, ball and socket joint में कौन आ सकता है यहाँ। देखो ह्यूमरस एंड पेक्टोरल, इसका मतलब आपको मालूम चल गया कि ए जो है उसमें पांच नंबर आएगा, तो इसका मतलब ये और ये आंसर तो होना ही नहीं है, ये और ये बच्चा तुम्हारे पास, इसका मतलब आपको मालूम चला ये यहां पर फिफ्थ नंबर की स्टेज आ जाती है। अब आता है हिंज जॉइंट। अब आपको मालूम है हिंज जॉइंट मतलब क्या हो गया, एक तरफ यहां इस तरफ से या इस तरफ से कब्जा संधि जैसे बोले, जैसे इस तरफ आएगी तो इसका मतलब ये कब्जा संधि के रूप में आ रहा है, जैसे ये आ रहा है तो हिंज जॉइंट के रूप में आ रहा है, ये आ रहा है तो इसका मतलब कौन सा ऐसा हो सकता है, तो इसका मतलब ये नी जॉइंट, इसका मतलब यहां पर आपके पास चार नंबर आ जाता है। देखो यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है, यहाँ पांच पांच हो गए, इसका मतलब अभी भी आगे देखना पड़ेगा, फिर पाइवट जॉइंट आते हैं। अब इसमें एटलस और एक्सेस वाली स्ट्रक्चर आपके पास यहाँ आ जाती है, और सैडल जॉइंट में आपको मालूम ही है कार्पस और मेटाकार्पस के रूप में आप देखते हैं थंब में, तो ये फर्स्ट आ जाता है। इसमें भी देखो आपके एक से मालूम चला है, पूरा पढ़ना पड़ा, इसलिए जरूरी था अपने को इसका नॉलेज होना। और वेरी मोस्ट है, NEET में आता है जॉइंट से, इसलिए अच्छी तरह बेटा एनसीईआरटी की लाइनें पूरी अच्छी तरह कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, बेसिक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से होना चाहिए। नेक्स्ट देखो यहां आपके पास डायग्राम दिया हुआ है, अगला बंदा कह रहा है यहां से कि एबीसीडी के डायग्राम को पहचानना है। अब देखो फर्स्ट क्या होता है, निश्चित है ये सर्वाइकल वर्टिब्रा के रूप में होगी, यहां पर थ्योरिकल वर्टिब्रा से होगी, यहां पर ये लुम्बर होगी, फिर यहां से आपको मालूम है जस्ट सेक्रम हो गया, और यहां वाला पार्ट कॉक्सल हो गया। इसका मतलब कौन कौन से पार्ट है, तो ऐसा कौन सा मैच कर रहा है। देखो पहला ये गलत हो गया, फिर ये गलत हो गया, फिर ये गलत हो गया, बच्चा ही तुम्हारे पास एक ही था, इसका मतलब फोर्थ आंसर चला जाता है। सिंपल सा है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। नेक्स्ट देखो यहाँ डायग्राम दिया हुआ है, आपसे पूछा गया कौन सा पार्ट, ये भी एनसीईआरटी का उठाया हुआ है, सेम ऐसा कैसा। अब देखो आपको मालूम है ये यहाँ वाले पार्ट की बात कर रहा है, इसका मतलब ये पेराइटल फॉर्म पे चला जाता है। यहाँ आप देखते हैं, फिर उसके बाद में देखो ये यहाँ से यहाँ तक पार्ट आ रहा है, तो इसका मतलब टेम्पोरल पार्ट यहाँ से आया। फिर उसके बाद में आप जानते हैं यहाँ पर ये मैक्सिला फॉर्म यहाँ आया, फिर यहाँ मैंडिबुलर वाला पार्ट आया। तो देखते हैं यहाँ पर कौन सा है, पेराइटल, यहाँ ये वाला पार्ट आ गया, क्योंकि ओसीपिटल तो यहाँ आता आता तो, तो इसका मतलब पेराइटल हो गया, टेम्पोरल हो गया, मैक्सिला हो गया और मैंडिबुलर हो गया, इसका मतलब थर्ड आंसर चला जाता है। ये भी बड़ा सिंपल सा है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
फिर देखो नेक्स्ट, ये डायग्राम आपको मालूम है थायराइड, पैराथायराइड से है, थायराइड के जस्ट आपके साथ लूप नजर आ रहा है, डायग्राम दिख रहा है। ये पूछ रहा है ए के लिए यहाँ स्टेटमेंट अगर देखा जाए तो कौन सा हो सकता है। देखो ये कह रहा है पैराफोलिकुलर ऑफ the thyroid, इसका मतलब ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि ये तो है ही पैराथायराइड स्टेप, इसलिए parathyroid gland is secrete of PTH which is the increasing blood in calcium level. Very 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 most, यही आंसर आगे आगे देखने की जरूरत ही नहीं रही। नेक्स्ट देखो, अगला पूछ रहा है कि जो यहां पर select the correct arrangement of neural organisation according to the evolution. देखो सबसे पहले आपको मालूम है नर्व नेट की स्टेप बनती है। अब नर्व नेट आपको मालूम है सिलेंट्रेट्स में बनते हैं, इसका मतलब हाइड्रा यहां पर पहले आएगा। अब हाइड्रा यहां है, यहां है, फिर उसके बाद में आपको मालूम है थोड़ा सा एडवांस टाइप आपको मालूम है इंसेक्टा में आया और फिर जाकर आगे एडवांस बनता चला गया, तो इंसेक्ट फिर सेकंड नंबर पे आपके पास यहां आता है, इसका मतलब सेकंड आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, फिर आया यहां पर कि the restoration resting potential at the side of depolarization which moment of which ions toward the outside. Very very most है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि जैसे मान लो यहां से हमारे पास 70 मिली वोल्ट है और जब सोडियम चैनल यहां से खुलते हैं तो निश्चित है यहां वाला पार्ट और ये डीपोलराइजेशन की स्टेप चलता है, फिर वापस से ये रिपोलराइज्ड स्टेज होती है और फिर ये यहां पर रिफैक्टरी स्टेप होती है। अगला कह ही रहा है restoring of the resting potential at a site of the depolarization, मतलब विश्राम विभव का अगर डीपोलराइजेशन के स्तर पर पुनः अगर ग्रहण करना हो, मतलब वापिस से इसको लेना हो, तो कौन से आयन इसमें यहां पर क्या होंगे, बाहर की तरफ गमन करेंगे, तो निश्चित है पोटेशियम। और तो तुम्हारे पास था ही क्या यहां पर, ध्यान रखना इस चीज का, थोड़ा सा इस मैकेनिज्म को आपको अच्छी तरह आना भी चाहिए बेटा। नेक्स्ट देखो, यहां पर पूछा which type of neurons found in retina, पहला, फिर है सेरिब्रल कॉर्टेक्स, तो निश्चित है रेटिना में आपको मालूम है बाइपोलर होते हैं और सेरिब्रल कॉर्टेक्स में यहाँ मल्टीपोलर होते हैं, तो कौन सा ऑप्शन हो सकता है बाइपोलर एंड मल्टीपोलर। देखो मल्टीपोलर ये पहले ही गलत हो गया, यूनिपोलर गलत हो गया, बाइपोलर एंड मल्टीपोलर, इसका मतलब थर्ड आंसर चला जाता है, आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट देखो, यहां से आपके पास नेक्स्ट आता है, ये डायग्राम दिया हुआ है, इसमें आपसे पूछा गया कि आपको पहचानना है ए और बी स्टेप क्या है यहां पर। अब देखो यहां ए वाला पार्ट, बी वाला पार्ट, सी वाला पार्ट और डी वाला पार्ट आपको पहले से ही यहां अगर लिख लेना चाहिए जिससे आपको मालूम रहे कि क्या है, लेकिन इसमें मालूम ही चल रहा है अपने को कि यहां पर देखो ये पॉन्स के रूप में आपके पास आ गया पहला, सी मतलब यहां पॉन्स है, ए यहां पर क्या आ गया सेरिब्रल पार्ट में आ गया, हेमिसेरिब्रल हो नहीं सकता यहां पर, इसका मतलब यहां सेरिब्रल और पॉन्स तीन नंबर पे है, आंसर ये चला गया, NEET में भी आया हुआ है, आपको मालूम होगा शायद। नेक्स्ट देखो, अब देखो यहां से area of the most active vision eyes clear image to called. आपको अच्छी तरह मालूम है, जैसे मान लो ये लेंस है, यहां से अच्छी तरह ये यहां पर ब्लाइंड स्पॉट है और यहां पर एक्यूट विजन पर येलो स्पॉट के रूप में है, और यहीं पर आपको मालूम है एक्यूट विजन मतलब यहाँ येलो स्पॉट और कोई आपके पास पॉइंट है ही नहीं यहाँ दिया हुआ, कॉम्प्लिकेट ही नहीं बनाया हुआ, उसे क्या कहलाता है कि वह स्थान जो नेत्र में सबसे स्पष्ट प्रतिबिंब बनाता है वो कौन सा है, पित्त बिंदु के नाम से जाना जाता है। ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, यहां क्या किया, क्रिस्टा फाउंड इन, आपको मालूम है क्रिस्टा एम्पुलरिस, यहां एनसीईआरटी की लाइन है, which are the responsible for balance. अब देखो यहां एक ट्रिक बताता हूं मैं, याद रखना, एक तो सीडी और एक एमएस, ये कोई सा भी आ सकता है। बाप मान लो मैंने तो यहां पर ये इस प्रकार का दे दिया और इसलिए ये सिंपल सा बन गया। अब देखो सीडी एंड एमएस क्या कह रहा है, सी मतलब क्या हो गया क्रिस्टा, और डी फोर मतलब क्या बनता है, एक तरह से डायमिक स्टेप, मतलब एक तरह से वो काइनेटिक स्टेज में होता है, चलने वाला गतिक रूप से। और एम मतलब क्या हो गया मैक्यूला, और मैक्यूला हमेशा स्टेटिक स्टेप में होता है। इसका मतलब यहां आंसर कौन सा चला गया, एम्प्यूला और काइनेटिक। ध्यान रखना सीडी हमेशा चलती ही है और एमएस जो होता है वो एक तरह से रुका हुआ सा पार्ट होता है। बहुत ही सुपर है, ध्यान रखें, आपको पक्का मालूम होना चाहिए, ट्रिक्स याद रखना जिससे कि आंसर आगे भी याद रहे। CD and MS. Next point आपके पास पूछा गया, जैसे मान लो अपन ने ईयर देखा, अब जैसे मान लो यहां आपको मालूम है ये पूछ रहा है ईयर ओसिकल्स का एक starting to end point arrangement पूछ रहा है, आपको मालूम है कैसे याद रखेंगे। जैसे मान लो ये अपना एक ईयर पिना रूप है, अब मान लो यहां से आपने सबसे पहले यहां कोई मेल है उसको आपने क्या किया, निकालना स्टार्ट किया, फिर उसके बाद में आपने क्या किया, थोड़ा और आगे चले तो यहां आपने अंदर की तरफ कसना स्टार्ट किया, तो ये हो गया कस, इनकस, और फिर लास्ट में पर्दा आ जाए तो स्टेपिस वाली स्टेप आ गई। तो ये याद करने का एक पॉइंट बताया है कि सबसे पहले कौन सा हो गया, मेल हो गया, फिर मेल को निकालने के लिए आपने अंदर की तरफ कसा तो ये इनकस हो गया, और लास्ट में स्टेप आ जाती है कि रुक जा, तो इसका मतलब यहां मेलस, इनकस और स्टेपिस। और वैसे देखा जाए तो ये इस प्रकार से भी याद रखा शॉर्ट में, मिस हैज यहां I Q high. देखो ये तो है हड्डियों के नाम, ये है उसके आकार के नाम, ये है मॉडिफिकेशन मैलियस, इनकस और स्टेपिस, और ये है हथौड़े के आकार के नाम, और ये एनविल टाइप और ये स्ट्रिप टाइप की। अब ये आर्टिकुलर, ये क्वार्टेट और आई mandibular. Miss has I Q high, याद रखना, ये दूसरे तरीके से आए तो भी आपको याद होना चाहिए। मैं समझू शायद क्लियर हो गया होगा। चलो नेक्स्ट, यहां आपके पास आया पेरीमोस्ट है, आपको मालूम है brain stem does not include. Brain stem जैसे मान लो अपन ने ये वाला पार्ट अगर देखा, अब आपको मालूम है यहां से ये वाले पार्ट के रूप में आपको मालूम चला कौन सा पार्ट नहीं आ रहा ब्रेन स्टेम में। मेडुला ऑब्लांगेटा हंड्रेड परसेंट आ रहा है, मिड ब्रेन आ ही रही है, पॉन्स आ ही रहा है, इसका मतलब फोर ब्रेन नहीं आ रहा है, इसका ये आंसर चला गया अग्र मस्तिष्क नहीं आ रहा है। इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी की लाइन है और आपको लग ही रहा होगा एनसीईआरटी के बाहर एक भी लाइन नहीं है पेपर में, सिस्टमेटिक बनाया हुआ है, इंपॉर्टेंट पॉइंट बनाए हुए हैं जो एग्जाम में आते हैं और बिल्कुल एक जिस लैंग्वेज में बनते हैं उसी प्रकार बनाए हुए हैं, इसलिए ध्यान रखें आप। नेक्स्ट देखो, यहां आपको मालूम चला सॉल्टेटरी जो कंडक्शन होता है वो किस इंपल्स के रूप में होता है। अब देखो, आप देखो यहां अपन ने एक न्यूरॉन वाला स्ट्रक्चर देखा, अब यहां से ये एक तरह से टीलोडेंड्रोइड पार्ट यहां देख लिया, अब यहां से ये वाले पार्ट इसके माइलिन पार्ट यहां पर देखे, और यहां से अपन अगर मान लो यहां से यहां से यहां जंप करवा रहे हैं तो इसका मतलब सॉल्टेटरी मैकेनिज्म हो रही है। तो देखो किस किस के बीच में हुआ, लीवर सेल कोई मतलब ही नहीं था, नॉन माइलेटेड नर्व फाइबर कभी नहीं है, फिर माइलेटेड एंड नॉन माइलेटेड ये फिर वापस से यहां पर आ गया, इसलिए ये भी नहीं हो सकता। अब आ रहा है fully myelinated nerve fibre, very most है, याद रखना पूर्ण माइलिन आच्छन्न तंत्रिका तंतुओं में यहाँ सॉल्टेटरी संवहन होता है, एनसीईआरटी में स्पष्ट लिखा हुआ है। नेक्स्ट देखो, यहां से ये भी आपको मालूम है, वैसे NEET में आया हुआ है, आपको मालूम भी होना चाहिए, ये रिपीट भी हो जाते हैं, ऐसी बात नहीं है। और शायद आप अच्छी तरह मैं क्या बताना चाह रहा हूं, क्यों ये दिया, ये देखो आप याद रखना, जब हम इस मैकेनिज्म को देखते हैं तो निश्चित है यहां से कैल्शियम चैनल जैसे मान लो खुल जाते हैं। अब यहाँ वेसिकल्स होते हैं तो इसमें न्यूरोट्रांसमीटर प्रेजेंट होते हैं, ये कैल्शियम को देख के दौड़ते हुए यहाँ आते हैं, फिर यहाँ फटते हैं और ये क्लिप्ट में आके बढ़ जाते हैं। और यहाँ पर कुछ रिसेप्टर जो पोस्ट रिसेप्टर जो रिसेप्टर होते हैं वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पर पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन पे होते हैं। ये प्री सिनेप्टिक मेम्ब्रेन है और ये क्लिप्ट के रूप में है, इसका मतलब रिसेप्टर ऑलवेज ध्यान रखना, रिसेप्टर कहाँ प्रेजेंट होते हैं, पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन। अब देखो ए पूछ रहा है, ये रिसेप्टर ही है यहाँ, तो ग्राही मतलब रिसेप्टर मतलब यहाँ पर ए वाले पार्ट पे कौन है, रिसेप्टर। और अब बी पार्ट तो यहाँ कुछ दिया नहीं, और सी में अगला कह रहा है सिनेप्टिक वेसिकल्स, मैंने अभी बताया है, और ये कैल्शियम चैनल खुलते ही मोमेंट करता हुआ इधर आता है, तो इसलिए आंसर फर्स्ट ही चला जाता है। बहुत इजी था, लेकिन फिर भी एक एनसीईआरटी Best है, ध्यान रखें आप। नेक्स्ट, यहां से पूछा गया आपसे कि endocrine gland can be defined as those gland which their secretion. आप जानते हो ये डक्टलेस होती है, इसका मतलब ये किसी न किसी रूप से ट्यूब या नलिका नहीं है, तो ये अपने जो भी हार्मोन्स निकलते हैं इसको डायरेक्ट रिलेटेड कहां करती है, ब्लड से करती है। तो इसका मतलब डायरेक्टली इनटू the blood.
सिंपल है इसलिए गलत होने के चांस बहुत कम थे। अब किसी ने ज्यादा दिमाग लगा लिया हो तो ब्लड प्लस ट्यूब दोनों कर दिया हो, बात अलग है। नेक्स्ट हमारे पास क्या आया, यहां तक आपने देखा, जस्ट हमारे पास आगे आता है in given list how many hormones are steroid in the nature. अब देखो कौन कौन से हार्मोन है, यहां पर दी गई सूची में स्टेरॉइड हार्मोन नहीं है। आप जानते हो कॉर्टिसोल बिल्कुल स्टेरॉइड, टेस्टोस्टेरोन स्टेरॉइड, यहां एस्ट्राडायोल स्टेरॉइड, ये नहीं है और ये नहीं है, इसका मतलब दो हार्मोन यहां पर नहीं है और दो फर्स्ट में ही आंसर चला गया, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं थी। नेक्स्ट आपके पास ये डायग्राम एनसीईआरटी का उठाया हुआ है, आप अच्छी तरह जानते हैं, इंपॉर्टेंट है, वेरी मोस्ट है। Which of the following is would not happen immediately, देखो इमीडिएटली ये नाम ध्यान रखना, which stimulate given to nerve fibers at one end site A. तंत्रिका तंतु के ए सिरे पर उद्दीपन दिया जाता है, उनमें से कौन सी घटना तुरंत नहीं होती है? जब स्टिमुलेट देंगे तो बेटा पोटेशियम यहां सोडियम की स्टेप जो है वो यहां से अपने आप फ्रीली फॉर्म में काम करेगी, तो membrane become freely permeable at the site A for the sodium, बिल्कुल करेक्ट, क्योंकि यहां पता है क्या है, इमीडिएटली not happen, फिर open sodium channel and rapid flow the sodium, ये भी आपके पास आ जाता है। फिर कह रहा है rapid outflow the potassium restore the resting potential of the membrane, very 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 most, ये तुरंत ही यहां से जैसे पोटेशियम आयनों का बहिर्गमन स्वकला के विभव के निर्माण को रखता है, इसका मतलब यहां से आंसर थर्ड ही चला गया, ये यहां पर स्पष्ट not happened immediately step में होगा। लास्ट क्या कह रहा है, ध्रुवता का विपरीत होना एवं ए पर विध्रुवण होना, ये तो है ही, कोई शक ही नहीं है, यहां आपको मालूम चल गया पोलरिटी एंड डिपोलराइजेशन साइड तो होगा ही, वेरी वेरी मोस्ट है, ध्यान रखना, ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, यूं का यूं उठाया हुआ है। फिर देखो नेक्स्ट आपके पास आया कि प्रोटीन नेचर के जो हार्मोन्स होते हैं उनका रिसेप्टर कहाँ मिलता है, आप अच्छी तरह जानते हो, जैसे प्रोटीन वाले होंगे तो यहाँ ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है तो यहीं पर आपके पास ये रिसेप्टर जैसे यहाँ मिल जाएंगे, जैसे मान लो ये हार्मोन है तो ये रिसेप्टर पे आके ऐड हो जाएगा, तो इसका मतलब plasma membrane of the cell पे ही होते हैं। तो देखो इनसाइड द न्यूक्लियस नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, बचा ही on the plasma membrane of the cell. इसका मतलब कोशिका की प्लाज्मा झिल्ली पर प्रोटीन हार्मोन ग्राही या रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं। एनसीईआरटी की लाइन है, ध्यान रखें, इजी है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। फिर नेक्स्ट देखो, आपके पास आया कि यहाँ डायबिटीज इंसिपिडस जो डिजीज होती है उसका अल्प सेक्रेशन। अब आप जानते हैं कि जैसे मान लो पिट्यूटरी ग्लैंड के दो पार्ट हैं, आप जानते हैं एक एंटीरियर पार्ट है और एक पोस्टीरियर पार्ट है। पोस्टीरियर पार्ट, अब एंटीरियर पार्ट है उसका रिलेशन पोस्टीरियर पार्ट है वो न्यूरोट्रांसमीटर के रूप में यहां पर काम करता है, और वो कह रहा है डायबिटीज इंसिपिडस, इसका मतलब यहां एडीएच का रिलेशन काम कर रहा है, और वो कह रहा है कम अल्प सेक्रेशन, तो इसका मतलब इसका मतलब इसका सेक्रेशन कम हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है, तो किसके कारण हो रहा है, तो पिट्यूटरी ग्लैंड के कारण ही तो हो रहा है, इसलिए आंसर आपका फर्स्ट चला जाता है। नेक्स्ट देखो, आपसे पूछा गया कि एडिनोहाइपोफाइसिस जो स्टेप है वो हार्मोन्स का संबंध नहीं है। देखो यहां पर मेटाकार्पस, ये मेटाक्रोसिस ये होगा बिल्कुल, मिल्क फॉर्मेशन बिल्कुल 100%, increasing of the calcium level in the blood ये दूसरी ग्लैंड से रिलेटेड हो गया, इसलिए आंसर आपके कौन सा लग गया यहाँ, नॉट रिलेटेड टू the यहाँ हाइपोफाइसिस, क्योंकि इसका रिलेशन आप जानते हैं कि ब्लड लेवल में पैराथायराइड या थायराइड की स्टेप या पैराफोलिकुलर फेम या पैराथायराइड स्टेप जो होती है उनसे ही एंटागोनिस्टिक स्ट्रक्चर के रूप में काम करता है। इसका मतलब 3 नंबर यहां चला जाता है। नेक्स्ट देखो, इसके बाद पूछा कि I am a protein hormone and have no iodine my structure. देखो प्रोटीन हार्मोन है लेकिन आयोडीन का स्ट्रक्चर नहीं रख रहा है। I can manage normal calcium level, और देखो calcium level and in your body my sources gland is thyroid, can you identify me, मुझे पहचान सकते हो कौन सा हूं मैं? तो निश्चित है देखो इसका तो कोई रिलेशन ही नहीं है, इसका कोई रिलेशन नहीं है, क्योंकि है तो वो कह रहा है आयोडीन नहीं हूं लेकिन कैल्शियम के लेवल के स्तर को बनाता हूं और मेरा सोर्स थायराइड ग्रंथि है, थायराइड है तो टी थ्री टी फोर भी तो है यहां पर, लेकिन स्पष्ट कह रहा है यहां पर आयोडीन से रिलेटेड नहीं है, तो इसका थायरोकैल्सिटोनिन, इसका मतलब फोर्थ आंसर चला जाता है। इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी है, बिल्कुल आपको थोड़ा सा लॉजिक लगाना था और शायद सही भी किया होगा आपने। नेक्स्ट देखो, आपके पास आया एक एजिंग स्टेज होती है old age, immuno system, immune system become weak due to the, भाई देखो जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो आपको मालूम है इसमें से ये तो पहले से ही एक ब्रेन डस्ट में आ जाती है। आपके पास थाइमस ही है क्योंकि आप टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट पढ़ते हैं और टी लिम्फोसाइट को C M I cell mediated immunity में और पढ़ते हैं। जैसे जैसे आदमी बुजुर्ग होता जाता है तो एक डोरी के आकार के रूप में धीरे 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 कम हो जाती है। तो ओल्ड एज में इम्यून सिस्टम बिकम वीक, इसका कारण क्या है? क्योंकि वहां थाइमस क्या हो जाती है, डिक्रीज स्टेप में आने लग जाती है, डोरी के आकार में आने लग जाती है। इसका मतलब 3 नंबर आंसर चला जाता है। नेक्स्ट, उसके बाद आपसे पूछा which part of the brain has pneumatic centre, very most है, एनसीईआरटी की लाइन है, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। कौन सी न्यूमेटिक सेंटर कहलाता है। नेक्स्ट, यहां से आपसे पूछा गया कि स्टेटमेंट दिए हुए हैं, read the following statement A to D. The nerve fibre PNS are two type of afferent and efferent. NCERT की यूं की यूं लाइन लिखी हुई है, आप देखना कि पीएनएस तंत्रिका तंतु दो प्रकार के अपवाही और अभिवाही तंतु निकालते हैं, बिल्कुल सही बात है बेटा। फिर दूसरा कह रहा है PNS comprise to all nerve body associate with the CNS. PNS सभी तंत्रिकाओं से बना होता है जो सीएनएस से जुड़ी हुई पार्ट। पीएनएस सभी तंत्रिकाओं से बना होता है जो सीएनएस से जुड़ा हुआ होता है। इसका मतलब ब्रेन नहीं सीएनएस, इसका मतलब ये भी लाइन एनसीईआरटी में यूं की यूं लिखी हुई है, देखना आप। Efferent fibre transmit regulatory impulse to CNS to peripheral tissue, ये भी एनसीईआरटी में यूं की यूं लाइन है। एक अभिवाही तंतु नियामक उद्दीपनों को सीएनएस की परिधि ऊतक तक पहुंचाने का काम करता है, बिल्कुल सही बात है। फिर कह रहा है brain ganglions and neural tissue found in the neural system of insect, NCERT में ये भी लाइन है बेटा, एक भी गलत नजर नहीं आ रहा। और पूछा क्या गया है, हाउ मेनी स्टेटमेंट करेक्ट या राइट पूछा गया है, मतलब चारों ही सही है। और वेरी मोस्ट है, एनसीईआरटी की लाइनें हैं ढंग से नर्व सिस्टम के जो स्टेक पहला ही पैराग्राफ जो दिया हुआ है वहां पर आप देखेंगे तो आपको वहां मिल जाएंगे, ये लाइनें यूं की यूं दी हुई है। नेक्स्ट, यहां आपने देखा कि एक signal from the fully developed fetus placenta immediately lead to the person which requirement to released. बहुत ही शानदार है कि एक पूर्ण विकसित गर्भ अफरा से निकलने वाले संकेत अंतः प्रसव हो जाता है, जिसके लिए कौन जिम्मेदार है या विमोचन की आवश्यकता पड़ती है। मदर के पिट्यूटरी पार्ट से आपको मालूम है ऑक्सीटोसिन का निकलना बहुत ही जरूरी है, पहला ही सही है, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट देखो, यहां आपके पास आता है कौन सा हार्मोन ऐसा है जो कि यहां रक्त जनन के लिए जिम्मेदार है। आप जैसे ही बेटा थायराइड पढ़ते हैं तो निश्चित थायराइड का एनसीईआरटी में पेज टर्न करेंगे तो थर्ड लाइन पे आपको मिलेगा बीएमआर के मेंटेन को, बेसिक मेटाबॉलिक रेट को मेंटेन करती है। इसके अलावा आरबीसी का निर्माण करती है। आप अच्छी तरह देखना एनसीईआरटी में लाइनें ऐसी ऐसी लिखी हुई है। और इरिथ्रोपोइटिक बिल्कुल आपको 100% है। इसके बाद कोर्टिसोल 100% है और थायरोक्सिन, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है, आपको सीधा ही आंसर दिख रहा है, इसका मतलब फोर्थ आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, अगला पूछ रहा है यहां से pancreatic enzyme and bile juice, the stimulate hormone secretion of the pancreatic enzyme, यहां पर आपके पास आया एंड बाइल जूस। कौन सा हार्मोन एंजाइम अग्नाशय अग्नाशय पित्त रस के सेक्रेशन को यहां से करेगा, तो आपको मालूम है कोलेसिस्टोकाइनिन, एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, ध्यान रखें अच्छी तरह आपको आ गया होगा। कोलेसिस्टोकाइनिन दोनों में ही यहाँ पर इंटरेक्ट होता है और वहां से रिलीज करवाने का काम कर देता है। नेक्स्ट देखो, यहां आपने देखा ये कह रहा है which of the following is not related with the hyperglycemia. Hyperglycemia से संबंधित नहीं है। एक सिंपल सा फॉर्म था जिसमें आपने देखा, देखो ग्लूकेगोन जिस्ट है, ग्रोथ हार्मोन है, कॉर्टिसोल है, not related, तो यहां थायरोकैल्सिटोनिन। ध्यान रखें भाई। देखो यहां अब एक एक पॉइंट को अगर मान लो मैं अगर चर्चा करता हूं तो फिर टाइम लगता है सॉल्यूशन में, इसलिए थोड़ी चीजें ऐसी होती हैं जो बेटा बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पहले से ही आना चाहिए। डॉक्टर बनने जा रहे हैं तो ये कॉन्सेप्ट तो आपको मालूम होना ही चाहिए थोड़े थोड़े, और फिर भी नहीं आए तो आप डायरेक्ट इंस्टीट्यूट में आके मिलने हुए तो वहां पर मैं आपको मैकेनिज्म बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखो, आपके पास आया ऐसे हार्मोन का युग्म जो कि एक मुक्त वसीय अम्ल व एमिनो अम्ल के कोशिकीय ग्रहण के उपयोग के रूप में काम करता है। इंग्लिश में देखते हैं, यहां आपने देखा बेटा स्पेशली कह रहा है name the pair of hormone, name the pair of hormone which reduce to the cellular uptake utilized of free fatty acid and amino acid। कौन सा ऐसा पार्ट है जो कि इस प्रकार से रिएक्ट होता है? देखो ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं थी, क्योंकि देखो मुक्त वसीय फैटी एसिड और एमिनो एसिड जो कि एक तरह से कोशिकीय ग्रहण का उपयोग को घटाते हैं, इसका मतलब आप अच्छी तरह जानते हैं कुछ हार्मोन ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली इंटरेक्ट होते हैं। आपको मालूम है यहाँ जीएच आ गया, यहाँ थायरोक्सिन आ रहा है, लेकिन कोर्टिसोल की स्टेप है, यहाँ पर एडिनेल आ रहा है, इंसुलिन आ रहा है। अब थोड़ा सा एनसीईआरटी के पॉइंट को आप देखेंगे पढ़ेंगे तो बिल्कुल यहाँ से आपको मालूम चल जाएगा कि सिंपल सा फॉर्म था कि कौन सा कोर्टिसोल और एडिनेल पार्ट जो होता है वो एक फ्री फॉर्म। देखो क्या कह रहा है, ऐसा हार्मोन का युग्म बताइए जो मुक्त वसीय अम्ल व एमिनो अम्ल के कोशिकीय ग्रहण व उसके उपयोग को घटाता है, डिक्रीज करता है, डिक्रीज। भाई जैसे मान लो कोई भी मैकेनिज्म है और वो डिक्रीज होने जा रही है तो निश्चित मान के चलो कि जैसे मान लो मैं डिक्रीज की बात करूं, यहां पर ये हमेशा मैकेनिज्म को देखो बढ़ाता है, ठीक है, फिर उसके बाद में आपने देखा ये फिर से यहां बढ़ा दिया, ये आपको मालूम है बढ़ाना ही बढ़ाना है, इसका मतलब यहां आप देखते हैं, लेकिन इसके साथ आप मैकेनिज्म को देखो क्या कि इंसुलिन हमेशा एंटागोनिस्टिक फॉर्म में होता है और ये स्टेप है यहां पर है, लेकिन आपके पास है क्या जो कि आपकी मैकेनिज्म को डाउन कर सकता है, स्पेशली इस प्रकार की स्टेप होती है। और इसको अच्छी तरह समझो, देखो name of the pair of hormone which reduced, reduced to the cellular uptake utilization free fatty acid and amino acid, cortisol स्टेरॉल, ये हार्मोन स्पेशली यहाँ पर काम कर जाते हैं, ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट है, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखो, यहां से नेक्स्ट आया, which of the following is region of the brain incorrectly paired with the function. अब देखो कौन सा ब्रेन का पार्ट है जो कि एक सही सिस्टम से काम नहीं करता। देखो यहाँ वॉमिटिंग सेंटर है तो ये मेडुला काम करता है, इसका मतलब ये तो सही है। सेरिबेलम लैंग्वेज, ये सेरिब्रम होता तो होता, इसका मतलब यही रॉन्ग हो गया है, आगे जाने की जरूरत है ही नहीं, इसका मतलब दो नंबर आंसर इसका हो जाता है। आगे देखो, आगे देखना चाहे तो आप कॉर्पस कैलोसम है, ये बिल्कुल एक जोड़ने का काम करता है। यहाँ पर आप देखते हैं सेरिब्रम है तो ये एक तरह से मेमोरी या बेस्ड ही होता है कैलकुलेटिव, तो इसका मतलब सारे सही थे, बस आपके पास ये दूसरे नंबर वाला गलत है। और यहाँ पर पूछा भी क्या गया है कि कौन सा इनकरेक्ट है, कौन सा यहाँ गलत मिलान कर रहा होता है। नेक्स्ट देखो, फिर उसके बाद आपके पास आया space between the lens and retina in field. अब देखो अपने को मालूम है यहाँ पर ये वाला पार्ट आया, अब आपको मालूम है इस वाले पार्ट को विट्रस चैम्बर बोलते हैं, और भरा क्या होता है यहाँ विट्रस फ्लूइड भरा होता है या ह्यूमर भरा होता है, तो इसका मतलब कौन सा आया, vitreous chamber and vitreous humour, इसका मतलब आपका थर्ड आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, यहां से आपसे पूछा गया which is the following part is the neuron lack the Nissl granules. पक्का आपको मालूम है एक्सॉन यहाँ पर है, इसको ज्यादा समझाने वाली बात नहीं है, इसलिए आपको मालूम ही है, या आपको याद भी होना चाहिए, इतनी चीजें याद नहीं है तो इसका मतलब आपको बहुत ज्यादा तैयारी की जरूरत है भाई। Which part of the human brain is connect with the regulation of the body temperature? कई बार NEET में आ चुका है, आपको मालूम है थर्मो रेगुलेशन के लिए हाइपोथैलेमस काम करता है। नेक्स्ट देखो, उसके बाद आप देखते हैं यहाँ पर कि गिवन the diagram, ये डायग्राम दिया हुआ है यहाँ पर, बिल्कुल आपको मालूम है इनके एबीसीडी पहचानने। अब देखो सी, आप नाम यहीं पर लिख ले, ये क्या है एक तरह से अगर देखा जाए तो आपको मालूम है कि मसल्स स्पिंडल के फॉर्म में काम करता है। कौन है ये? Muscles spindles. और यहां से ये जो पार्ट जा रहा है ये कौन सा आ रहा है? ए, मतलब एफरेंट स्ट्रक्चर के रूप में। अब यहां से ये मोटर के रूप में काम कर रहा है, यहां इस प्रकार की स्टेप दे रही है, तो कौन कौन से पार्ट सही होंगे? अब देखो सी को ही मैच करवा लेते हैं, यहाँ पर कौन सा है? सी बिल्कुल ये नहीं है, सी ये सही है, सी यहाँ दिया हुआ नहीं है, तो सी में देखो यहाँ पर ये स्ट्रक्चर मिल ही रहा है यार, टाइम वेस्ट करने से कोई मतलब नहीं है, आपको मालूम है अपना टाइम बहुत जरूरी है बचाना और फिजिक्स को देना, तो इसलिए आप तुरंत पहचान जाए आंसर, ठीक है ना। ये एनसीईआरटी का डायग्राम आपको मालूम है दिया हुआ है, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट देखो, यहां से आपके पास पूछा गया कि the receptor which are sensitive to taste and smell are called. NCERT की लाइन है बेटा, ध्यान रखें। लास्ट पैराग्राफ में आप देखेंगे स्वाद व गंध के लिए कौन से ग्राही काम करते हैं, तो इसका मतलब रासायनिक ग्राही। अरे जब हम छोड़ जाते हैं एग्जाम में तो वही आ जाता है, और ध्यान रखना एग्जाम में हमेशा ये हमेशा याद होना चाहिए व्यक्ति को, एक स्टूडेंट को हमेशा ये बात पक्का याद रखनी चाहिए कि जो चीज मुझे नहीं आ रही ना वही एग्जाम में आएगी, और तैयारी उसी हिसाब से आप करोगे। तो अब जब आप ये सोच लो कि ये चीज आएगी तो आप उसको याद करोगे, याद करोगे तो सिलेक्शन हो जाएगा, तो इसलिए आपको याद है। अब यहाँ कीमोरिसेप्टर के रूप में ये आ गया। नेक्स्ट देखो, यहां आपसे पूछा गया like an area is the brain is which associate with the strongest emotions. बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है लिम्बिक सिस्टम, ये एक एसोसिएट फॉर्म में होता है। मस्तिष्क के तीव्र भावनाओं के साथ संबंध स्थापित करने वाला पार्ट कौन सा होता है? लिम्बिक सिस्टम। ध्यान रखें, ये भी इंपॉर्टेंट है। और ये एनसीईआरटी की लाइन है, आपको मालूम है, correct sequence minus inner to outside. देखो क्या पूछ लिया इसने, जैसे मान लो आप इस प्रकार से देखते हो, इसे आपने डीएपी का नाम दिया, इसने पूछ लिया इनर से आउटसाइड, तो पहले दूसरे और तीसरे पे, तो पहले कौन सा हो गया? पायामीटर, एरेक्नोइड और ड्यूरामीटर के रूप में फर्स्ट स्टेप के रूप में ये आ जाती है। नेक्स्ट आप देखते हैं, यहां से पूछा गया cornea transplantation is specially successful because, very most है, कई बार आपको मालूम भी है, कई बार एनसीईआरटी से बाहर भी आ जाता है, कोई खास बात नहीं है, लेकिन ये तो मालूम ही है तुम्हें कि cornea has no relation with the blood circulation and immunization, इसलिए इसमें भी कोई ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी। कॉर्निया का एक रक्त परिसंचरण तथा प्रतिरक्षा के रूप में कोई संबंध नहीं होता, इसलिए इसका इजीली ट्रांसप्लांटेशन भी हो जाता है। नेक्स्ट, यहां आपने देखा कि जैसे इसने पूछा कि the function of sodium potassium pump to the pump, मतलब सोडियम पंप का जो कार्य होता है वो यहां पर क्या है, तो आपको मालूम है सिंपल सा फॉर्म है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। फर्स्ट ही ऑप्शन है तीन, तो यहां से सोडियम आउटसाइड और दो यहां इनसाइड, एनसीईआरटी की लाइन है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तीन बाहर की तरफ, दो अंदर की तरफ की स्टेप होती है, ये पंप के रूप में एनसीईआरटी की लाइन है बेटा। उसके बाद देखो नेक्स्ट, यहां से आपसे पूछा गया limbic system control which function of the brain. ध्यान रखें इस बार इसके आने के 100% चांस है, इसलिए इस पे जोर दिया गया है, आप ध्यान रखिए लिम्बिक सिस्टम कंट्रोल और बॉडी ऑफ the function, तो आपको मालूम है ये स्पेशली सेक्सुअल बिहेवियर, एनसीईआरटी की लाइन है, अच्छी तरह जानते हो, इसके लिए जिम्मेदार है लैंगिक व्यवहार के लिए लिम्बिक सिस्टम, इसलिए आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखो, यहां से आपके पास आया the mammalian eye is the फोब, यहां पर देखो क्या कहा, एक तरह से फोबिया जो होता है, acute vision in the centre is visual field where. देखो क्या होता है यहां पर, निश्चित है ये high density of the cones होता है बट हैज नो रोड्स। ये एनसीईआरटी की लाइन है, ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है, इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको इसको भी बहुत इंपॉर्टेंट मानना है, ध्यान रखें आप अच्छी तरह, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट देखो, यहां से आपके पास आया कौन सा कि which of the following is organ system is jointly correct and integrate to the body organ. कौन सा ऐसा पार्ट है जो हमारे अंग तंत्र को संयुक्त रूप से और अंगों की क्रियाओं का समीकरण करता है? तो निश्चित आपको पक्का मालूम है, एनसीईआरटी की लाइन है, हमारा एंडोक्राइन सिस्टम और नर्व सिस्टम काम करता है, तो neural system and endocrine system इस प्रकार की मैकेनिज्म को पूरा कर देता है। नेक्स्ट देखो, यहां से आपने देखा कि यहाँ ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम डिवीजन क्या है, निश्चित है पेरिफेरल फॉर्म में होगा, इसलिए आपको मालूम होना चाहिए। ये भी एनसीईआरटी की लाइन है, परिधीय तंत्रिका तंत्र एक पार्ट होता है। फिर देखो नेक्स्ट क्या कह रहा है यहाँ पर, which of the following is not involve in the knee jerk, कौन सा पार्ट है? देखो ये काम करता है, ये कर रहा है, ये कर रहा है, ब्रेन वाला पार्ट है, ये नहीं करता है, ये इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद देखो यहां से आपसे पूछा गया, ये डायग्राम दिया हुआ है, इसमें कौन कौन से पार्ट है। देखो ए यहाँ पर डेंड्राइट है, बी यहाँ साइटोन है, सी यहाँ पर एक्सोन है, फिर डी रेनवियर नोड है और ई यहाँ सिनेप्टिक नॉब के रूप में होता है। इसका मतलब फर्स्ट ही आंसर चला जाता है। मैं समझू शायद अच्छी तरह समझ में आ गया होगा बेटा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। फिर भी कोई स्लीप मिस्टेक हुई है तो इसमें टेंशन करने की जरूरत नहीं है, आपको थोड़ा बहुत एनसीईआरटी को एक बार और पढ़ना चाहिए, जो गलत हुई है उनको आप वापस देखें, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। देखो मेहनत करोगे, सबसे बड़ी बात है अपनी मेहनत पे ध्यान दो अच्छी तरह, और मेहनत आप अच्छी तरह कर रहे हो तो निश्चित है आप चाहे धीरे मेहनत कर रहे हो, रिजल्ट जरूर निश्चित रूप पे आएगा। और मैं समझता हूं जहां तक है, मुझे नहीं लग रहा कि आप लोगों का गलत हुआ होगा, बहुत ईजी था और कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। फिर भी मान लो बाई चांस आपका कोई दिक्कत आया होगा तो उसको आप इजीली सॉल्व करने की कोशिश करें, कोई दिक्कत नहीं है। पढ़ाई करें, मस्त रहें, बस थोड़े सीरियस रहें, लेकिन टेंशन नहीं करें। Okay, thank you.